हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई विश आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे। आ, आप सभी को गुड मॉर्निंग है। और जो अभी live session पहली बार ज्वाइन हुए हैं उनको बता दें कि direct tax and indirect tax के 50 आवर्स ईच के प्रैक्टिकल वीडियोस अवेलेबल हैं। उन वीडियोस का असेस लेने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक गिवन है, आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको सिर्फ मेल आईडी देना है और आपको आपके मेल आईडी पे वो lectures, practical lectures DT and indirect tax के along with question bank provide हो जाएँगे। और 70 प्लस मार्क्स लाने के लिए आपको जरूरत है सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल प्रिपरेशन करने की डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर। सभी को गुड मॉर्निंग है, सोनम मैडम गुड मॉर्निंग है। आज का हमारा जो लाइव Revision का सेशन है, आपको थंबनेल से मालूम है कि NR Taxation, उसके अंदर हम डील करेंगे इंटरेस्ट की taxability, exam point of view से बड़ी इंपॉर्टेंट है, royalty, fee for technical service, dividend, okay, साथ में business connection, significant economic presence, ये सब चीजें हम यहाँ पर आज के Revision वीडियो में कवर करने वाले हैं हमारे हैंड रिटन नोट्स के साथ में, जो आपके लिए बड़े आसान हो जाएँगे। तो चलिए बिना और कुछ टाइम लगाए हम सीधा हमारे काम पे आते हैं और शुरुआत करते हैं थोड़ा सेक्शन 9 से। थोड़ा सेक्शन 9 पढ़ लेंगे और फिर ग्रेजुअली हम एनआर के taxation पे पहुँच जाएँगे। सेक्शन 9 हमको बोलता है कि अगर आपने अपनी सर्विस इंडिया में रेंडर्ड करी है, चाहे आप रेसिडेंट हो चाहे आप क्या हो नॉन रेसिडेंट हो, तो आपने अगर अपनी सर्विस इंडिया में रेंडर्ड करी है तो उस पीरियड की जो भी क्या होगी सैलरी होगी वो ऑलवेज एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। अब इसमें एक विशेष बात यह भी है, आपने जिस पीरियड की आपने सर्विस इंडिया में रेंडर्ड करी है उस पीरियड के अंदर आपको कुछ लीव भी मिली है और वो लीव एनकैशमेंट होता है, तो वो लीव एनकैशमेंट भी एक्रू और अराइज इन इंडिया माना जाएगा। अब इसमें एक बात और ध्यान से समझिएगा, अगर सर्विस आपकी इंडिया में रेंडर्ड है और उसके बाद में अगर आपको पेंशन मिलती है, भले पेंशन आपको तब मिलती है जब आप नॉन रेसिडेंट हो चुके हो, लेकिन सर्विस कहाँ पर रेंडर्ड थी, इंडिया में रेंडर्ड थी, तो वो पेंशन इनकम हो, चाहे वो लीव एनकैशमेंट हो, चाहे वो सैलरी बोनस कमीशन हो, आप रेसिडेंट हो नॉन रेसिडेंट हो, अगर सर्विस इंडिया में रेंडर्ड हुई है तो वो एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाती है। अगर बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके मेंशन कर दीजिएगा, यस सर बात समझ में आ चुकी है। ओके, कमेंट करके मेंशन कर दीजिएगा कि यस सर बात समझ में आ गई। <clears throat> सर एनआर कितनी क्लास में होगा? Sonam madam NR, interest, royalty, fee for technical service, dividend, okay, ये सब आज ही की क्या हो जाएगा, क्लास में हो जाएगा। और नेक्स्ट क्लास में आपको कंपनी का रेसिडेंशियल स्टेटस निकालना, मतलब पूरा रेसिडेंशियल स्टेटस और एनआरआई का taxation बता दूँगा और एडवांस रूलिंग भी।
ठीक है, चलिए इसके बाद में हम आ रहे हैं हमारे वही सेक्शन 9 जो income deemed to accrue rise in India होता है। ये बोलता है अगर आप गवर्नमेंट हो, गवर्नमेंट चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो स्टेट गवर्नमेंट हो, गवर्नमेंट क्या दे रही है, सैलरी दे रही है। विशेष बात है सैलरी किसको दे रही है, इंडियन सिटीजन को दे रही है, चाहे वो रेसिडेंट हो चाहे नॉन रेसिडेंट हो। ऐसा इंडियन सिटीजन जिसको सैलरी गवर्नमेंट से, चाहे वो केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो, उससे मिल रही हो, और उसने जो अपनी सर्विस रेंडर्ड करी है, कहां पर करी है, आउटसाइड इंडिया रेंडर करी है। इसको याद करने के लिए आप एक को एक बेहतरीन एग्जांपल मैं यहां पर दे देता हूं। जैसे कि मान लीजिए आप बाहर इंडियन एम्बेसी में काम कर रहे हो, जैसे आपने मूवी देखी होगी पीके मूवी, ओके, जिसके अंदर सरफराज जो था वो, अ, पाकिस्तान एम्बेसी में काम कर रहा था, कहां पर, लंदन में। इसी तरीके से आप मान लीजिए आप इंडियन एम्बेसी में क्या कर रहे हो, काम कर रहे हो लंदन में, आप रेसिडेंट भी हो सकते हो नॉन रेसिडेंट भी हो सकते हो। आप अपनी सर्विस भी कहां रेंडर कर रहे हो, आउटसाइड इंडिया रेंडर कर रहे हो, लेकिन आपको सैलरी किससे मिल रही है, गवर्नमेंट से, चाहे वो केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो। तो वो जो सैलरी है वो एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। जबकि अभी इससे पहले वाले क्लॉज में हमने पढ़ा था अगर सर्विस इंडिया में रेंडर्ड हो तो वो एक्रू अराइज इन इंडिया होती है, लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, कौन है, जब गवर्नमेंट अगर क्या दे रही हो, सैलरी दे रही हो, रेसिडेंशियल स्टेटस से कोई फर्क नहीं पड़ता है। बस ध्यान देने की बात है कि आप मस्ट भी क्या होनी चाहिए, इंडियन सिटीजन होनी चाहिए। तो ये आप इस चीज को ऐसी फीलिंग के साथ ले सकते हो। अगर आप इंडियन एम्बेसी में काम कर रहे होंगे तो ऑब्वियसली बात है आप इंडियन सिटीजन तो होंगे, बस होते होते हो सकता है कि बाहर रहते हुए नॉन रेसिडेंट हो गए हो, तो आपने जो सर्विस बाहर रेंडर्ड करी है वो एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। अब इसके अंदर एक विशेष बात आपको और बता देता हूं कि ऐसे में गवर्नमेंट से आपको जो भी सैलरी बोनस कमीशन के अलावा जो भी अलाउंसेस और क्या मिल रहे हैं, परक्यूसिट्स मिल रहे हैं, वो इनकम टैक्स में सेक्शन 10 और क्लॉज 7 से क्या होते हैं, एग्जेम्प्ट होते हैं। तो अलाउंसेस और जो परक्यूसिट होंगे वो सेक्शन 10 और क्लॉज 7 से क्या हो जाते हैं, एग्जेम्प्ट हो जाते हैं। ओके, चलिए इसके बाद में हम आते हैं और अब हमको नेक्स्ट क्लॉज कह रहा है इंडियन कंपनी जो होती है, इंडियन कंपनी है, चाहे वो डिविडेंड रेसिडेंट को चाहे डिविडेंड नॉन रेसिडेंट को दे, चाहे वो डिविडेंड इंडिया में दे चाहे वो डिविडेंड कहां पर दे, आउटसाइड इंडिया दे, इंडियन कंपनी से मिलने वाला डिविडेंड ऑलवेज एक्रू और अराइज इन इंडिया होगा। और आप सभी को यह बात बिल्कुल मालूम होगी कि डिविडेंड इनकम ऑलवेज किसमें टैक्सेबल होती है, आईओएस हेड में टैक्सेबल होती है। भले आपने शेयर्स को स्टॉक इन ट्रेड की तरह ही क्यों ना हेल्ड कराओ, लेकिन डिविडेंड ऑलवेज कौन से हेड में टैक्सेबल होगी, आईओएस हेड के अंदर टैक्सेबल होगी। ध्यान रख लेना, रेसिडेंशियल स्टेटस से कोई फर्क नहीं पड़ता है, डिविडेंड कहां रिसीव हो रहा है, इंडिया में रिसीव हो रहा है या आउटसाइड इंडिया रिसीव हो रहा है, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। फर्क बस ये पड़ता है कि अगर इंडियन कंपनी से डिविडेंड मिल रहा है तो वो ऑलवेज एक्रू और अराइज इन इंडिया ही क्या करा जाएगा, माना जाएगा। I think मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। ओके, अब चलिए अब हम थोड़ा सा नॉन रेसिडेंट की तरफ क्या कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं। और अब मैं बता रहा हूं आपको सेक्शन 9 सब सेक्शन 1 क्लॉज 5 क्लॉज 6 और क्लॉज 7, इंटरेस्ट, रॉयल्टी और फी फॉर क्या है, टेक्निकल सर्विस। और इसके बाद में आपको इसकी टैक्सेबिलिटी, रेट ऑफ टैक्सेबिलिटी बताऊंगा अंडर सेक्शन 115 ए और 44 डी ए से।
ओके, एग्जाम में बिल्कुल क्या आए हैं, क्वेश्चन आए हैं और यकीन मानिए पूरा इंटरनेशनल Taxation जो होता है बड़ा आसान है, बहुत सिंपल है। ये इतना सिंपल है कि इसमें से 30 में से 30 मार्क्स बड़े आराम से लाए जा सकते हैं, बिल्कुल आराम से लाए जा सकते हैं। कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है इंटरनेशनल Taxation के अंदर, कुछ भी नहीं है ना। आपका D T double A complicated है, ना आपका ट्रांसफर प्राइसिंग है, ना इक्वलाइजेशन लेवी है, ना एनआर का Taxation, ना आपका रेसिडेंशियल स्टेटस। ओके, बाद में तो ये एडवांस रूलिंग तो बड़े चिल्लर से क्या होते हैं, टॉपिक होते हैं। तो सब कुछ बहुत आसान क्या है, टॉपिक है, बहुत आसान टॉपिक है। जरूरत बस ये है कि ना नोट्स बड़े इस तरीके से हो कि फटाफट क्या हो जाए, रिवाइज हो जाए और सारे practicals करके गए हुए हों। तो practicals के मैं आपको सारे एडजस्टमेंट शीट क्या कर रहा हूं, प्रोवाइड कर रहा हूं, जैसे PGP में प्रोवाइड कर दिया है तो सभी चैप्टर के प्रोवाइड कर दूंगा, आसान बिल्कुल हो जाएगा। मान के चलिए आप 30 में से 30 मार्क्स ला सकेंगे इंटरनेशनल Taxation के अंदर। अब मैं आ रहा हूं बात किस पे, इंटरेस्ट पे, रॉयल्टी पे और किस पे, फी फॉर टेक्निकल सर्विस पे। आप डायग्राम में यहां पर देख सके होंगे कि मैंने तीनों को एक साथ ही क्या कर रहा हूं, डील कर रहा हूं। अगर इंटरेस्ट का पेमेंट, रॉयल्टी का पेमेंट या फी फॉर टेक्निकल सर्विस का पेमेंट, मान लीजिए हम किसी नॉन रेसिडेंट को कर रहे हैं, किसी फॉरेन कंपनी को कर रहे हैं, आउटसाइड इंडिया कर रहे हैं, लेकिन वो पेमेंट कौन कर रहा है, गवर्नमेंट कर रही है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही हो या स्टेट गवर्नमेंट कर रही हो। तो गवर्नमेंट से मिलने वाला interest, royalty, fee for technical service always deem to accrue और अराइज इन इंडिया ही कहलाता है। तो ये लीजिए, हाईलाइट कर दिया है, payment by government always deem to accrue और अराइज इन इंडिया। इसके अलावा और कोई कंडीशन नहीं है, सिर्फ ये देखना है कि गवर्नमेंट से मिल रहा है, गवर्नमेंट उस पैसे का क्या कर रही है, हमने उनको इंडियन करेंसी में दिया, हमने फॉरेन करेंसी में दिया, डजेंट मैटर है, इंटरेस्ट की इनकम ऑलवेज एक्रू और अराइज इन इंडिया ही क्या करी जाएगी, मानी जाएगी। इसके बाद में आते हैं हम, वही इंटरेस्ट चल रहा है, रॉयल्टी चल रहा है, फी फॉर टेक्निकल सर्विस चल रहा है। अगर इन्हीं का पेमेंट आपको किसी रेसिडेंट से मिल रहा है, चाहे वो रेसिडेंट ऑर्डिनरी रेसिडेंट हो, चाहे वो रेसिडेंट कौन सा हो, नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट हो, बस रेसिडेंशियल स्टेटस उसका प्रीवियस ईयर में कौन सा हो, रेसिडेंट होना चाहिए। अगर आपको रेसिडेंट से इंटरेस्ट मिल रहा है, रॉयल्टी की इनकम मिल रही है या फी फॉर टेक्निकल सर्विस की इनकम मिल रही है, और उस रेसिडेंट ने उस लोन का उपयोग रॉयल्टी या फी फॉर टेक्निकल सर्विस मतलब इंटेंजिबल एसेट प्रॉपर्टी का यूटिलाइजेशन, उस टेक्निकल सर्विस का utilization for the purpose of business profession in India करा है, ठीक है ना, श्रीलंका नहीं, पाकिस्तान नहीं, ठीक है ना, नेपाल नहीं, बांग्लादेश नहीं, for the purpose of business profession in India, भले ही वो लोन कहां दिया हो, बाहर दिया हो, भले ही वो सर्विस कहां रेंडर करी हो, बाहर क्या करी हो, रेंडर करी हो, पेमेंट भी कहां हो रहा हो, बाहर हो रहा हो, अगर उसका यूटिलाइजेशन जो है लोन का, टेक्निकल सर्विस का, प्रॉपर्टी का, अगर उसका यूटिलाइजेशन कहां पर हो रहा है, इंडिया में हो रहा है, वो भी for the purpose of business profession है, for the purpose of business profession, तो वो इंटरेस्ट की इनकम, रॉयल्टी की income, fee for technical service की इनकम एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। अब इसके बाद में अगर आप उस लोन का यूटिलाइजेशन रॉयल्टी का यूटिलाइजेशन मतलब इंटेंजिबल असेट का यूटिलाइजेशन या टेक्निकल सर्विस, मैनेजर सर्विस या कंसल्टेंसी सर्विस का utilization for the purpose of earning any source of income in India कर रहे हैं। एनी सोर्स ऑफ इनकम का मतलब हो गया चाहे वो अदर सोर्स हो, चाहे वो कैपिटल गेन हो, चाहे वो आपका क्या हो, आईएचपी हो। इसका मतलब चाहे PGP इन इंडिया हो या फिर other source income, other source of क्या है इनकम हो, ठीक है ना, any other source of income in India हो, होना क्या चाहिए, इन इंडिया नहीं होना, होना चाहिए, तो वो रॉयल्टी की इनकम और फी फॉर टेक्निकल सर्विस की इनकम, इनकम इंडिया में एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। वो इंटरेस्ट की इनकम भी एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। मिल किससे रहा है, रेसिडेंट से मिल रहा है। राज अभिषेक भैया को वेरी क्या है, गुड मॉर्निंग है। अब इसके बाद में आते हैं, मान लीजिए अगर एक नॉन रेसिडेंट दूसरे ही नॉन रेसिडेंट को, मैं तो कहता हूँ इवन आउटसाइड इंडिया ही क्या कर रहा है, पेमेंट कर रहा है, इंटरेस्ट का कर रहा है, रॉयल्टी का कर रहा है, फी फॉर टेक्निकल सर्विस का कर रहा है, लेकिन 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 उस इनटेंजिबल असेट प्रॉपर्टी का, टेक्निकल सर्विस का, कंसल्टेंसी सर्विस का, मैनेजर सर्विस का यूटिलाइजेशन अगर कहां पे हो रहा है, for the purpose of business and profession in India हो रहा है या फिर for earning any source of income in India हो रहा है, तो भी वो नॉन रेसिडेंट के लिए इनकम इंडिया में ही एक्रू अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। तो जैसा अपन ने किसके लिए पढ़ा, डायग्राम में देखो रेसिडेंट के लिए पढ़ा, वैसे ही मैंने यहां तीर किसके लिए निकाल दिया, नॉन रेसिडेंट के लिए। दोनों के लिए सेम बात है, बिजनेस प्रोफेशन इन इंडिया और for earning any source of income in क्या है, इंडिया, तो टैक्सेबल होगी। अब एग्जाम में आपको एक बात यहां पर क्या रखनी है, ध्यान रखनी है, ठीक है, और वो बात ध्यान रखनी है ओनली इन केस ऑफ किसके, नॉन रेसिडेंट के केस में, और वो भी कौन से के केस में, ओनली इंटरेस्ट के केस में। तो इन केस ऑफ क्या है, interest not deem to accrue arise in India, ठीक है। अगर आपने उस लोन का utilization for the purpose of अगर बिजनेस प्रोफेशन इन इंडिया करा है, तब तो वो नॉन रेसिडेंट के लिए इंडिया में क्या होगी, टैक्सेबल होगी, तब तो वो टैक्सेबल होगी। लेकिन अगर उस लोन का यूटिलाइजेशन नॉन रेसिडेंट ने, रेसिडेंट के लिए बात नहीं कर रहे हैं, नॉन रेसिडेंट के लिए बात कर रहे हैं, अगर उस नॉन रेसिडेंट ने उस लोन का utilization for the purpose of earning any source of income in India करा है, बात सिर्फ इंटरेस्ट की कर रहे हैं और बात सिर्फ और सिर्फ नॉन रेसिडेंट के लिए कर रहे हैं, तो मैं यहां पर वापिस से आपके लिए एक मेंशन कर रहा हूं लिख के, इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं और सिर्फ किसके लिए कर रहे हैं, नॉन रेसिडेंट के लिए बात कर रहे हैं, और बात भी कब कर रहे हैं, बिजनेस प्रोफेशन वाली नहीं, अर्निंग क्या है, एनी सोर्स ऑफ इनकम की बात कर रहे हैं, मतलब अदर देन बिजनेस की बात कर रहे हैं, तो वो इंटरेस्ट की इनकम इंडिया में क्या नहीं होगी, टैक्सेबल नहीं होगी। किसके लिए, नॉन रेसिडेंट के लिए। तो नॉन रेसिडेंट अगर मान लीजिए बाहर से क्या लेता है, लोन लेता है, और लोन लेने के बाद में इंडिया में एक घर खरीद लेता है जिससे उसको रेंट की इनकम आ रही है, या फिर इंडिया में क्या कर लेता है, शेयर्स खरीद लेता है जिससे उसको कैपिटल गेन या डिविडेंड की इनकम हो रही है। ओके, रेंट की इनकम, डिविडेंड की इनकम, कैपिटल गेन की इनकम, ये for the purpose of business और प्रोफेशन इनकम इन इंडिया नहीं है। ओके, और वो उसका पेमेंट क्या कर रहा है, ब्याज का कर रहा है, तो वो ब्याज की इनकम को इंडिया में एक्रू और अराइज इन इंडिया नहीं माना जाएगा। ओके, ये किसके लिए कहा है, only in respect of interest, only in respect of non resident and only in respect of क्या है, any other source of income. अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है ठीक है ना, कि वो क्या है, नॉन रेसिडेंट है, ओके, और for the purpose of earning any source of income in India करा है, लेकिन उसका पेमेंट वो क्या कर रहा है, रॉयल्टी या फी फॉर टेक्निकल सर्विस का कर रहा है, तब तो वो डीम टू एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। मतलब सिर्फ इंटरेस्ट के केस में एक्रू और अराइज इन इंडिया नहीं मानी जाएगी, बाकी रॉयल्टी और फी फॉर टेक्निकल सर्विस के केस में तो वो एक्रू और अराइज इन इंडिया ही क्या करी जाएगी, मानी जाएगी। तो एक्सेप्शन सिर्फ और सिर्फ किसके केस में है, इंटरेस्ट के केस में है, नॉन रेसिडेंट के केस में है और any source of income in India के केस में है। बाकी के केस में कोई भी ऐसा एक्सेप्शन नहीं है। आई थिंक आपको ये बात बिल्कुल अच्छे से क्या चुकी है, समझ में आ चुकी है। ठीक है, ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई। इवन सर्विस रेंडर्ड भी कहां हो रही है, बाहर हो रही है, लेकिन यूटिलाइजेशन कहां पर देखना है, यूटिलाइजेशन देखना है कहां पर है, अगर इंडिया में हो रहा है, ठीक है, तो वो इंटरेस्ट की इनकम, रॉयल्टी की इनकम और फी फॉर टेक्निकल सर्विस की इनकम इंडिया में एक्रू और अराइज इन इंडिया मानी जाती है। अच्छा, यहां पर मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं इंटरेस्ट को लेके। इनकम टैक्स के अंदर इंटरेस्ट को जो डिफाइन करा हुआ है, उस इंटरेस्ट के अंदर आप लोन लेने के लिए जो प्रोसेसिंग फीस पे करते हैं, डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस, अदर चार्जेस, आप जो भी क्या करते हैं पे करते हैं, वो सब इंटरेस्ट की डेफिनेशन में ही क्या होता है, कवर होता है। तो आप ध्यान रख लीजिएगा। यहां पर और बता देता हूं, हालांकि ऑलरेडी मैंने टीडीएस चैप्टर के अंदर जब आपको 194 ए कराया था interest other than interest on security, तो वहां पर बताया था, लिखा हुआ भी था। यहां पर वापस से आपको लिख देता हूं कि वो लोन के लिए जो भी अदर चार्जेस भी क्या करने पड़ रहे हैं, पे करने पड़ रहे हैं, तो वो अदर चार्जेस भी किसमें कवर होंगे, इस इंटरेस्ट वर्ड में ही कवर होंगे। एग्जाम में बिल्कुल क्या आ सकेगा, इस बात का क्वेश्चन आ सकेगा। हाँ जी, चलिए अब हम आपको ये समझा देते हैं कि रॉयल्टी क्या होती है। मान लीजिए पेटेंट है, कॉपीराइट है, ट्रेडमार्क है, डिजाइन है, कोई भी इन्वेंशन है, मॉडल है, सीक्रेट क्या है, फॉर्मूला है, ओके, तो इसको अगर हम आपको परमिट टू क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। परमिट टू यूज का मतलब है अगर हम आपको टेम्परेरी ट्रांसफर कर रहे हैं, परमिट टू यूज कर रहे हैं, ओके, लाइसेंस कर रहे हैं, लीज कर रहे हैं, तो उसका जो कंसीडरेशन होता है वो क्या होता है, रॉयल्टी होता है। तो आप यहां पर देख सकेंगे, लिखा हुआ भी है मैंने, परमिट टू यूज हो गया और क्या हो गया, टेम्परेरी ट्रांसफर हो गया। इस बात को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। इसका मतलब है अगर क्या होता है, परमानेंट ट्रांसफर होता है, मतलब ट्रांसफर ऑफ क्या हो जाते हैं, ऑल क्या हो जाते हैं, राइट्स हो जाते हैं। सिर्फ यूज करने का राइट ही नहीं, उसका टाइटल भी क्या हो जाता है, ट्रांसफर हो जाता है। तो उस केस में उसकी टैक्सेबिलिटी रॉयल्टी नहीं होती है, फिर वो क्या होती है, कैपिटल गेन होती है। ठीक है ना, क्या होती है, कैपिटल गेन होती है। तो इस तरह से क्वेश्चन भी आ सकता है जिसमें आपसे पूछा जा सकता है कि क्या करें, हम उससे सारे राइट्स खरीद लें, तो आप आंसर दोगे कि उस केस में कैपिटल गेन टैक्सेबिलिटी होगी, आप टैक्सेबिलिटी निकाल सकोगे। <clears throat> अ, सोना मैडम ने कहा है सर इंटरेस्ट के केस में एनआर वाला लोन टैक्सेबल नहीं होगा, मतलब हाँ बिल्कुल बात सही है, लेकिन सोना मैडम इस बात में आप एक ध्यान रखिएगा, ये तभी होगा जब उस लोन का utilisation for the purpose of Earning any source of income in India करा है, मतलब बिजनेस प्रोफेशन के लिए नहीं करा। अगर बिजनेस प्रोफेशन के लिए करा है तब तो वो इंटरेस्ट की इनकम इंडिया में एक्रू अराइज इन इंडिया मानी जाएगी, लेकिन अगर उस लोन का utilization for the purpose of earning any source of income, any source का मतलब है अदर देन बिजनेस और प्रोफेशन, तो वो इंटरेस्ट की इनकम को एक्रू अराइज इन इंडिया नहीं माना जाएगा। ये एक्सेप्शन सिर्फ इंटरेस्ट पे एप्लीकेबल है, रॉयल्टी और फी फॉर टेक्निकल सर्विस पे एप्लीकेबल नहीं है। आई थिंक आपको बात समझ में आ गई है। रॉयल्टी की भी बात समझ में आ गई। क्वेश्चन एग्जाम में ऑलरेडी आया हुआ है, दो पॉइंट में पूछा था कि क्या करना चाहिए, टेम्परेरी ट्रांसफर करें तो रॉयल्टी होगी, रॉयल्टी का taxation 115 ए में 10% की रेट से प्रोवाइड किया गया है, और अगर आप उसको परमानेंटली ट्रांसफर करा देंगे तो टैक्सेबिलिटी किसमें आएगी, कैपिटल गेन के अंदर आएगी। तो आपके पास में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है जिसमें दोनों टैक्सेबिलिटी निकाल के आपसे पूछा जा सकता है कि टैक्सेबिलिटी के पर्पज से हमें क्या करना चाहिए। ओके, अब इसके बाद में एक बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा, अगर कोई भी इंडस्ट्रियल या कॉमर्शियल या साइंटिफिक इक्विपमेंट है, एग्जाम में बिल्कुल क्वेश्चन आया हुआ है, घबराने की बात बिल्कुल नहीं है। मैं सिर्फ जनरल प्लांट मशीनरी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं जो इंडस्ट्रियल, साइंटिफिक या कॉमर्शियल इक्विपमेंट होते हैं, अगर उसको यूज करने के लिए दिया गया है, लीज पे दिया गया है, तो उस लीज का जो आप पेमेंट करोगे तो वो कौन सा कहलाएगा, रॉयल्टी का कहलाएगा। बड़ी स्पेशल बात है, बड़ी ही खास बात है। कौन सी बात है, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट हो गए, कॉमर्शियल इक्विपमेंट हो गए और साइंटिफिक क्या हो गए, इक्विपमेंट हो गए। अच्छा, इनके साथ में अगर आप उनसे कोई सर्विस फीस भी क्या कर रहे हो, ले रहे हो, ठीक है ना, सर्विस फीस भी ले रहे हो। जैसे मान लीजिए मैंने 5 करोड़ रुपए के आपको क्या दिए, साइंटिफिक, कॉमर्शियल और मैंने आपको इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट लीज पे क्या करें, प्रोवाइड करें, और उस पे मैं आपसे 2.5% क्या कर रहा हूं, सर्विस फीस चार्ज कर रहा हूं। तो फ्रेंड्स ध्यान से समझ लेना, जो भी आपने सर्विस फीस क्या करी है, चार्ज करी है इन कनेक्शन विद कौन सा है, industrial equipment, commercial equipment, scientific equipment हो गया, या कोई भी सर्विस फी आप चार्ज कर रहे हो in relation to royalty, patent, copyright, trademark, know how, इनके फ्रेंचाइजी रिलेशन में, तो वो सर्विस फीस को भी क्या माना जाएगा, रॉयल्टी ही क्या करा जाता है, माना जाता है। एग्जाम में ऑलरेडी क्वेश्चन आया हुआ है, स्टूडेंट ने बिल्कुल क्या कर दिया है, रॉन्ग कर दिया है। तो जो आप प्रैक्टिकल न्यूमेरिकल को करके आप सीखोगे, मैं ऑलरेडी बता रहा हूं, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट मिल जाए, कॉमर्शियल इक्विपमेंट मिल जाए, साइंटिफिक इक्विपमेंट मिल जाए, उसे आप रॉयल्टी मानना। अगर उनके लिए कोई सर्विस फीस भी चार्ज करी जा रही है तो उसको भी क्या मानना है, रॉयल्टी ही मानना है। Sale distribution exhibition of cinematographic क्या है, फिल्म है, ठीक है। तो आज हमारी जो मूवीज होती है उनके जो, आ, फिल्म्स होती है, ओके, उसके कॉपीराइट सेल कर दो, उसका डिस्ट्रीब्यूशन है या उसका मूव थिएटर में क्या होता है, एग्जीबिशन होता है, तो एग्जीबिशन राइट्स दिए जाते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स दिए जाते हैं, ओके, तो उनसे जो कंसीडरेशन मिलेगा वो भी क्या कहलाएगा, रॉयल्टी ही कहलाएगा।
वो भी क्या कहलाएगा, रॉयल्टी कहलाएगा। ऐसे तो अपन रॉयल्टी का मतलब ऑलरेडी अपन पढ़ चुके हैं जब अपन ने टीडीएस के अंदर सेक्शन कौन सा करा था, 194 सी करा था, और वहां पर ऑलरेडी मैंने सब कुछ क्या करा हुआ था, मेंशन भी करा हुआ था। आज वापस से दोबारा पढ़ने को क्या कर रहा है, मिल रहा है। अगर आप सॉफ्टवेयर क्या करते हो, परचेस करते हो, सॉफ्टवेयर परचेस करते हो मतलब आपको लाइसेंस मिल रहा है। ध्यान रखना, सिर्फ इंडिपेंडेंटली कोई सॉफ्टवेयर क्या कर रहे हो, परचेस कर रहे हो, तो किसी से भी आप सॉफ्टवेयर परचेस कर लो, उसका कंसीडरेशन क्या कहलाएगा, रॉयल्टी ही कहलाएगा। ठीक है, क्या कहलाएगा, रॉयल्टी कहलाएगा। अगर आप क्या कर, कर रहे हो, ब्रॉडकास्टिंग करवा रहे हो, ठीक है, टेलीकास्टिंग करवा रहे हो थ्रू यूज ऑफ क्या है, सैटेलाइट। जैसे क्या होता है, आ, इंडिया में किसी भी टेलीविजन चैनल को मूवी क्या करने के लिए, दिखाने के लिए या कोई भी सिनेमा दिखाने के लिए उनको क्या करनी पड़ती है, डाउन अप लिंकिंग, और उसके बाद में इंडिया में क्या करनी पड़ती है, डाउन लिंकिंग करनी पड़ती है। तो अगर कोई ब्रॉडकास्टिंग टेलीकास्टिंग करवानी है, that is down linking up linking आपको करवानी है, किससे, सैटेलाइट के थ्रू, उसका कंसीडरेशन भी जो पे होता है वो ऑलवेज क्या कहलाता है, रॉयल्टी का ही क्या कहलाता है, कंसीडरेशन कहलाता है। ऑलरेडी ये बात भी एग्जाम में आ चुकी है, ध्यान रखना, हाईलाइट कर रहा हूं, आप भी देख लो। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर लिखा है, broadcasting telecasting through use of क्या है, सैटेलाइट, मैं आपके लिए लिख देता हूं, अपलिंकिंग करना और उसके बाद में, ठीक है ना, उसको टेलीकास्ट करने के लिए क्या करनी पड़ती है, डाउनलिंकिंग करनी पड़ती है। यूज ऑफ क्या है, सर्वर, सर्वर के यूज का मतलब है आप क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड को हर बार जो मशीन में क्या करते हो या पीओएस मशीन में स्वाइप करते हो, सर्वर उसकी क्या करता है, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करता है। ऐसे के लिए आप सर्वर के को क्या कर रहे हो, यूज करने के लिए पेमेंट कर रहे हो। इंडियन बैंक्स जो पेमेंट कर रही है वो पेमेंट क्या कहलाता है, रॉयल्टी का पेमेंट कहलाता है। अब एक विशेष बात आप यहां पर ध्यान से क्या कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा। आपने मान लीजिए कोई कंप्यूटर क्या करा है, परचेस करा है, कंप्यूटर हार्डवेयर परचेस करा और उसके अंदर मान लीजिए आपको विंडोज सॉफ्टवेयर क्या आता है, साथ में आता है। तो जब हार्डवेयर के साथ में क्या आता है, सॉफ्टवेयर आता है, तो हम उसको क्या नहीं मानते हैं, रॉयल्टी नहीं मानते हैं। और आपको ध्यान हो कंप्यूटर पे 40% की रेट से क्या लगा दिया जाता है, डेप्रिसिएशन लगा दिया जाता है। ऑलरेडी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, उस समय कंप्यूटर हार्डवेयर को लेके नहीं आया था। हालांकि ये बात मैं ऑलरेडी आपको PGBP में बता चुका हूं कि अगर इंडिपेंडेंटली सॉफ्टवेयर परचेस करोगे तब तो उसको रॉयल्टी मानेंगे, लेकिन अगर हार्डवेयर के अंदर जो सॉफ्टवेयर आएगा तब उसे हम परचेज ऑफ सॉफ्टवेयर नहीं मानेंगे, परचेज ऑफ क्या मानेंगे, हार्डवेयर मानेंगे। तो ये कंसीडरेशन आपका क्या नहीं कहलाएगा, रॉयल्टी नहीं कहलाएगा। रेडीमेड मैंने आपके लिए यहां पर क्या कर दिया है, मेंशन कर दिया है। यहां पर मैं एक बात आपको और बता देता हूं, जैसे कि आपने जीएसएम सेलुलर फोन होते हैं वो इंडिया में क्या करे हैं, इंपोर्ट करे हैं, साथ में उसके अंदर उसका क्या रहेगा, एंड्रॉइड क्या रहेगा, सॉफ्टवेयर भी रहेगा। ठीक है, ये केस का जजमेंट भी है जहां पर कोर्ट ने कहा है इस सॉफ्टवेयर की कोई इंडिपेंडेंट क्या नहीं है, एग्जिस्टेंस नहीं है, इसका इंडिपेंडेंट कोई भी यूज नहीं है, इसका इंडिपेंडेंट कोई फंक्शन नहीं है। ये सॉफ्टवेयर जो इस हार्डवेयर के अंदर एम्बेडेड किया गया है वो इस हार्डवेयर को यूज करने के लिए किया गया है। तो इस सॉफ्टवेयर की अपने आप में, या विंडोज सॉफ्टवेयर होता है या एंड्रॉइड सॉफ्टवेयर है, उसका अपने आप में कोई इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, उसका कोई इंडिपेंडेंट यूज नहीं है, उसका इंडिपेंडेंट कोई फंक्शन नहीं है, वो उस हार्डवेयर को ही यूज करने के लिए है। तो ऐसी स्थिति में अगर आपने कोई जीएसएम सेलुलर फोन इंपोर्ट कर रहे हैं, इसके अंदर एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर भी है, तो इस कंसिडरेशन को क्या नहीं माना जाएगा, रॉयल्टी नहीं माना जाएगा। आई थिंक आपको बात बिल्कुल समझ में आ चुकी होगी। इसके बाद में टेक्निकल सर्विस का मतलब क्या होता है, कोई भी मैनेजर सर्विस है, टेक्निकल सर्विस है और कंसल्टेंसी सर्विस है, ये सभी सर्विसेज कौन दे सकता है, कोई ह्यूमन ही दे सकता है, कोई मशीन कभी भी कोई टेक्निकल सर्विस नहीं दे सकती। क्योंकि आप देख लीजिए पहला वर्ड मैनेजरियल है जहां पर ह्यूमन होता है, कंसल्टेंसी भी कौन दे सकता है, ह्यूमन दे सकता है। तो पहला वर्ड मैनेजरियल हो गया, अगला वर्ड कंसल्टेंसी हो गया, तो बीच वाला वर्ड जो टेक्निकल है वो भी कौन होगा, जो एक ह्यूमन क्या करता है, प्रोवाइड करता है, ठीक है, जो स्पेशलाइज्ड क्या होती है, सर्विस होती है, जनरल नहीं होती है। ओके, तो अगर आप किसी से मैनेजरियल कंसल्टेंट की सर्विस ले रहे हो, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगी, फी फॉर टेक्निकल सर्विस ही क्या होगी, कहलाएगी। और अगर उस मैनेजरियल कंसल्टेंट सर्विस का utilization for the purpose of business profession in India करा है या फिर for the purpose of earning any source of income India करा है, तो वो income fee for technical service की इनकम इंडिया में एक्रू और अराइज इन इंडिया ही क्या करी जाएगी, मानी जाएगी। आई थिंक आपको यहां पर बात समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई है तो एक बार कमेंट करके आप जरूर यहां पर क्या कर दीजिएगा, मेंशन कर दीजिएगा। इसी के साथ में सेक्शन 9 सबसेक्शन 1 क्लॉज 5 क्लॉज 6 और क्लॉज 7 करा। क्लॉज 5 इंटरेस्ट का था, क्लॉज 6 हमारा रॉयल्टी का था और clause 7 fee for technical service का था। हमको सिर्फ इंडिया में यूटिलाइजेशन देखना है। ओके, लोन कहां पर दिया गया, सर्विस कहां पर रेंडर्ड हो रही है, पेमेंट कहां किया गया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इवन अगर वो सर्विस क्या नहीं है, रेंडर्ड इन इंडिया नहीं है, उसका पेमेंट भी क्या हो रहा है, बाहर हो रहा है। उनका मान लीजिए नॉन रेसिडेंट का इंडिया में कोई परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं है, कोई बिजनेस कनेक्शन भी नहीं है, तो भी वो इनकम इंडिया में ही एक्रू अराइज इन इंडिया मानी जाएगी। पेमेंट भी बाहर हो रहा है, आपका रेसिडेंशियल स्टेटस भी क्या है, नॉन रेसिडेंट है, इंडिया में कोई आपका पीई या बिजनेस कनेक्शन नहीं है, <clears throat> तो भी इंटरेस्ट की इनकम, रॉयल्टी की income, fee for technical service की इनकम का एक्रू राइज इन इंडिया माना जाएगा। सो फार जब तक कि उसका utilization for the purpose of business profession in India हुआ है या for the purpose of earning any source of income in India हुआ है, तो वो एक्रू और अराइज इन इंडिया ही क्या करी जाएगी, मानी जाएगी। <clears throat> तो आई थिंक आपको यहां पर बिल्कुल ये बात क्या आ चुकी है, समझ में आ चुकी है। <clears throat> इसके बाद में एक बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा। मान लीजिए आप एक रेसिडेंट हो और आप किसी नॉन रेसिडेंट को बाहर जाके, ठीक है ना, कोई भी क्या दे देते हो, गिफ्ट दे देते हो। अब आपने दिया भी किसको है, नॉन रेसिडेंट को दिया है, दिया भी कहां जाके है, बाहर जाके दिया, तो जिसको रिसीव हुआ उसको भी बाहर रिसीव हुआ और दिया भी कहां गया है, बाहर दिया गया। तो ऐसी स्थिति में वो गिफ्ट इंडिया में टैक्सेबल नहीं हो रही थी। तो सेक्शन 9 सबसेक्शन 1 क्लॉज 8 की सहायता से इन्होंने कहा अगर कोई भी रेसिडेंट है किसी नॉन रेसिडेंट को बाहर जाके क्या कर देता है, गिफ्ट कर देता है पचास हजार रुपए से ज्यादा की, तो उस गिफ्ट को इंडिया में एक्रू राइज इन इंडिया माना जाएगा। लेकिन विशेष बात यह है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये प्रोविजन अभी सिर्फ और सिर्फ मनी गिफ्ट के लिए एप्लीकेबल हुआ है। अगर यही गिफ्ट आप कोई मूवेबल प्रॉपर्टी करते हो, भाई इमूवेबल प्रॉपर्टी तो बाहर जाके करोगे कैसे, ठीक है, वो तो मूवेबल है नहीं, <clears throat> तो इमूवेबल करोगे तो वो टैक्सेबिलिटी तो इंडिया में आई जाएगी। बात हो रही थी किसको लेके, मूवेबल को लेके, तो इन्होंने सिर्फ अभी मनी गिफ्ट को क्या करा है, कवर करा है। अदर देन मनी गिफ्ट जो भी मूवेबल प्रॉपर्टी है वो क्या नहीं है, कवर नहीं है। तो कोई भी रेसिडेंट, नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को आउटसाइड इंडिया मनी गिफ्ट कर रहा है एग्रीगेट पचास हजार रुपए से ज्यादा की, तो वो उस नॉन रेसिडेंट के लिए, फॉरेन कंपनी के लिए इंडिया में एक्रूराइज इन इंडिया मानी जाएगी। ध्यान रखना है सिर्फ मनी गिफ्ट यहां पर cover, movable property, immovable property तो यहां पर क्या नहीं है, कवर ही नहीं है। <clears throat> तो आई थिंक आपको ये क्लॉज एट भी क्या आ चुका है, समझ में आ चुका है। क्लॉज एट भी समझ में आ गया। इसके बाद में मुझे आपको बताना है कौन सा बिजनेस कनेक्शन। <clears throat> तो बिजनेस कनेक्शन वाला पॉइंट मैं आपको क्या ले लूंगा, लास्ट में ले लूंगा। <clears throat> क्यों लास्ट में ले लूंगा, क्योंकि अभी मैंने आपको क्या पढ़ाया, इंटरेस्ट पढ़ाया, रॉयल्टी पढ़ाई, फी फॉर क्या पढ़ाई, टेक्निकल सर्विस पढ़ाई। तो आई थिंक मैं अब आपको उसकी टैक्सेबिलिटी पढ़ा देता हूं। <clears throat> हम्म, आइए देखिएगा, <clears throat> बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, हम पढ़ने वाले हैं taxation of royalty fee for क्या है, टेक्निकल सर्विस। अभी इंटरेस्ट नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं पढ़ा रहा हूं रॉयल्टी और fee for technical service. Royalty fee for technical service India में कब deem to accrue arise in India मानी जाती है, ये ऑलरेडी बता चुका हूं मैं आपको कि अगर गवर्नमेंट पेमेंट करे ऑलवेज माना जाएगा, रेसिडेंट पेमेंट करे और utilization for the purpose of business profession है या earning any source of income in India है, या कोई नॉन रेसिडेंट भी पेमेंट करे लेकिन यूटिलाइजेशन बिजनेस प्रोफेशन या any other source of income in India के लिए हुआ है तो वो रॉयल्टी और fee for technical service India में एक्रू राइज इन इंडिया मानी जाती है। सर ये नोट्स शेयर कर देना ब्रेक में, ठीक है ना? आ, बिल्कुल मैडम, ठीक है ना। आपको टेलीग्राम पे या अपना जो व्हाट्सअप ग्रुप बना है मैं दोनों के अंदर इसको क्या कर दूंगा, शेयर कर दूंगा। व्हाट्सअप पे मैं शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम पे मैं शेयर करवा दूंगा। चलो ध्यान रखना, business, commercial equipment, industrial equipment और साइंटिफिक इक्विपमेंट का पेमेंट भी क्या कहलाता है, रॉयल्टी कहलाता है। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा तो रॉन्ग मत करना। और अगर इन सब के लिए कोई सर्विस फी भी क्या कर रहे हो, चार्ज कर रहे हो, किन के लिए, इन रॉयल्टी के लिए, तो वो सर्विस फी भी क्या कहलाएगी, रॉयल्टी ही कहलाएगी। चलिए अब हम यहां पर देखते हैं और मैं आपको बताता हूं पहले सेक्शन 100 कौन सा है, 15 ए। सेक्शन 115 ए क्या होता है, तब एप्लीकेबल होता है ठीक है, एग्जाम में आए रॉन्ग नहीं होना चाहिए, इसके लिए एक बहुत विशेष बात बता रहा हूं, सभी ध्यान से कान खोल के सुन लेना और दिमाग के खिड़की दरवाजे खोल लेना, दिमाग में बात फिट कर लेना। सेक्शन 115 ए की एप्लीकेबिलिटी तब होती है, ठीक है, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट समझते हैं तब होती है जब उसका इंडिया में नॉन रेसिडेंट का इंडिया में क्या ना हो, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट ना हो। लेकिन उससे भी खास बात है जो आपको क्वेश्चन में क्या करनी है, चेक करनी है, वो रॉयल्टी का पेमेंट या फिर तो किससे मिल रहा हो, गवर्नमेंट से मिल रहा हो, ठीक है, गवर्नमेंट से मिल रहा हो, बात खत्म हो गई है, बात खत्म हो गई है, 115 आपको 115 ए एप्लीकेबल हो जाएगा, बेनिफिट मिल जाएगा। या फिर अगर किसी इंडियन कंसर्न से वो आपको रॉयल्टी या फी फॉर टेक्निकल सर्विस मिल रही है, ओके, और वो एग्रीमेंट गवर्नमेंट से क्या हो रखा है, सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हो रखा है, मतलब आप और इंडियन कंसर्न के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ होगा ना, टेक्निकल सर्विस प्रोवाइड करने का या patent copyright trademark know how licence provide करने का, वो एग्रीमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या हो रखा हो, अप्रूव्ड हो रखा हो। तो ध्यान रखिए, या फिर तो मिल ही किससे रहा हो, गवर्नमेंट से मिल रहा हो, क्वेश्चन में ध्यान देने की बात है। अगर गवर्नमेंट नहीं किसी और इंडियन कंसर्न कंपनी फर्म से क्या मिल रहा हो, तो आपके साथ जो एग्रीमेंट हुआ है, आपका जो बीच में एग्रीमेंट हुआ वो एग्रीमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या होना चाहिए, अप्रूव्ड होना चाहिए। या फिर एग्रीमेंट अप्रूव्ड की भी जरूरत नहीं है, अगर आपने जो patent copyright trademark know how licence franchisee technical service managerial service consultancy service provide करी है, वो मैटर इंडस्ट्रियल पॉलिसी के अंदर कवर है। और तीनों के बीच में देखिए मैंने और लगा दिया है। देखिए पीडीएफ बहुत ही मेहनत से बनाया है, मैं इसलिए मेहनत कर रहा हूं कि सो डेट अगली बार आप जब भी पढ़ें तो आपका ड्रास्टिक बहुत ज्यादा टाइम क्या होना चाहिए, सेव होना चाहिए। ओके, देखिए पास होना बहुत टफ नहीं, मैं तो कहता हूं बहुत ज्यादा आसान है, बस चीजें हमें मालूम होनी चाहिए, चीजें इस तरह से होनी चाहिए कि बहुत जल्दी से चीजें क्या हो जाए, पढ़ने में आ जाए और तैयारी प्रैक्टिकल होनी चाहिए। तो क्वेश्चन में क्या देखेंगे, अगर गवर्नमेंट से मिल रहा है तो 115 ए लग जाएगा नॉन रेसिडेंट को। अगर गवर्नमेंट नहीं किसी इंडियन कंसर्न से मिल रहा है तो देख लेना क्या एग्रीमेंट गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है क्या है, तो 115 ए लगा देना। और गवर्नमेंट से अप्रूव्ड नहीं हो तो भी चलेगा, अगर लिखा ना क्वेश्चन में एग्रीमेंट अप्रूव्ड नहीं तो भी चलेगा, बस अगर क्वेश्चन में लिखा हो कि वो मैटर इंडस्ट्रियल पॉलिसी में कवर है तो भी 115 ए एप्लीकेबल हो जाएगा। अब इसके बाद में 115 ए की कंडीशन क्या होती है कि उस नॉन रेसिडेंट का फॉरेन कंपनी का इंडिया में कोई भी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट या फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन नहीं होना चाहिए। और अगर उसका इंडिया में पीई है तो भी लग सकता है, ध्यान दे देना, ये अभी तक क्वेश्चन आया नहीं है, आया तो बाकियों का सबका रॉन्ग हो जाएगा, आप सभी सुनने वालों का सही हो जाएगा। इवन अगर उसका इंडिया में परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है, फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन है, लेकिन उसने जो टेक्निकल सर्विस जो दी है, उसने जो मैनेजर और कंसल्टेंसी सर्विस दी, उसने जो पेटेंट कॉपीराइट ट्रेडमार्क प्रॉपर्टी जो आपको इंटेंजिबल प्रॉपर्टी प्रोवाइड करी है, वो इफेक्टिवली उस पीई से या उस फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन से क्या नहीं है, कनेक्टेड नहीं है, तो भी 115 ए एप्लीकेबल हो जाएगा। तो देखिए बीच में मैंने और लगाया, वो जो राइट आपने दिया ना patent copyright trademark know how use करने का, प्रॉपर्टी जो दी है, जो कॉन्ट्रैक्ट है फी फॉर टेक्निकल सर्विस का, वो इफेक्टिवली कनेक्टेड नहीं होना चाहिए इंडिया के पीई से या फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस से, तो फिर 115 ए एप्लीकेबल हो जाएगा। ध्यान रखना गवर्नमेंट से मिले, इंडस्ट्रियल पॉलिसी हो या फिर गवर्नमेंट से एग्रीमेंट अप्रूव्ड होना चाहिए। रॉयल्टी की टैक्सेबिलिटी इन्होंने बताई है, अमित भैया को गुड मॉर्निंग है। टैक्सेबिलिटी बताइए मात्र कितने परसेंट से, 10% से, 10% से। एप्लीकेबल सरचार्ज आप जानते हैं कौन सा क्या सरचार्ज होता है, कंपनियों के केस में आपको सरचार्ज की रेट मालूम होनी चाहिए, नहीं है तो मैं आपको टैक्स रेट क्या करूँगा बताऊँगा तो आपको मालूम चल जाएगी। हालाँकि मैं मान, जानता मानता हूँ कि आपको टैक्स रेट तो मालूम होगी। जैसे फॉरेन कंपनियों में बता दूँ, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन ये फॉरेन कंपनियों के बनने हैं, तो 1 करोड़ से ज्यादा होता है तो 2% का सरचार्ज होता है और 10 करोड़ से ज्यादा होता है तो 5% का क्या होता है, सरचार्ज होता है। ओके, 5% का सरचार्ज होता है, 7% सेस तो होता ही है। इस बात का आप भी आपको ध्यान रखना है कि D T double A chapter हम पढ़कर आए हैं, वहां के सेक्शन 92 सबसेक्शन 2 ने कहा था कि इनकम टैक्स का प्रोविजन और डी टी डबल ए का provision whichever is more beneficial होगा वो असेसी के लिए जो होगा वो एप्लीकेबल होगा। तो अगर डी टी डबल ए में रॉयल्टी या फी फॉर टेक्निकल सर्विस की जो रेट दी हुई है, ओके, और 115 ए में जो 10% रेट बताई है, दोनों में से जो विच एवर इज लोअर होगी वो एप्लीकेबल होगी। एक बात ध्यान रखना, अगर डी टी डबल ए की रेट एप्लीकेबल होती है तो उसी रेट से taxation होगा, उस पर कोई सरचार्ज और सेस क्या नहीं होगा, एप्लीकेबल नहीं होगा। लेकिन अगर इनकम टैक्स की रेट से होगा तो जो भी एप्लीकेबल सरचार्ज है वो भी लगेगा और 4% क्या लगेगा, सेस भी लगने है। तो 115 ए की बात हो गई है कि इंडिया में पीई नहीं हो और अगर पीई हो तो वो राइट जो है, प्रॉपर्टी है, जो कॉन्ट्रैक्ट है, वो उस पीई से इफेक्टिवली कनेक्टेड नहीं होनी चाहिए, मैटर इंडस्ट्रियल पॉलिसी में कवर होना चाहिए और या फिर एग्रीमेंट गवर्नमेंट से अप्रूव्ड होना चाहिए और या फिर वो पेमेंट खुद ही कौन कर रही हो, गवर्नमेंट कर रही हो, तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा 10% का। जब आपको 10% का इतना बेनिफिट कंसेशनल रेट प्रोवाइड करी है तो और ग्रीडी बनने की, लालची बनने की कोई जरूरत नहीं है। आप समझ लेना कि इस ग्रॉस इनकम की टैक्सेबिलिटी होगी, इसमें से कोई भी एक्सपेंडिचर की डिडक्शन आपको नहीं मिलेगी, कोई भी डिडक्शन आपको एक्सपेंडिचर की क्या नहीं मिलेगी, डिडक्शन नहीं मिलेगी। हाँ ठीक है ना, ये एक एक्टिव इनकम है, ये कोई पैसिव इनकम नहीं है, ब्याज डिविडेंड जैसी इनकम नहीं है, ये एक एक्टिव इनकम है। रॉयल्टी कमाना, कोई टेक्निकल सर्विस देके पैसा कमाना, कंसल्टेंसी सर्विस देके, मैनेजर सर्विस देके पैसा कमाना एक एक्टिव इनकम है। इस एक्टिव इनकम में से आपको चैप्टर 6 ए की क्या मिलेगी, डिडक्शन मिलेगी। आप इस इनकम में से आपका जो हक है, ठीक है, आपका हक है कि आपको कोई लॉसेस है तो वो लॉसेस भी आप सेट ऑफ कर सकोगे क्योंकि वो आपका राइट है। इनकम टैक्स जो होता है ना, असेसी के ऊपर लगता है। तो असेसी के मान लीजिए एक हेड में इनकम है और दूसरे हेड में लॉस है, तो टैक्स तो असेसी पे लगाना है, तो एक लॉस दूसरे हेड की इनकम से सेट ऑफ तो होना ही चाहिए। तो ऐसी स्थिति में टैक्सेबिलिटी 10% है, कंसेशनल है, खर्चों की कोई डिडक्शन नहीं देंगे, लेकिन इनकम एक्टिव है, चैप्टर 6 ए की डिडक्शन दे देंगे। लॉसेस सेट ऑफ कर पाना ये आपका एक तरीके से हक है क्योंकि टैक्सेबिलिटी असेसी के ऊपर होनी है, तो आप लॉसेस भी इसमें से क्या कर सकोगे, सेट ऑफ कर सकोगे।
ठीक है, विशेष बात यहाँ पर यह है, अगर मान लो आपको और कोई इनकम नहीं है, ठीक है ना, और कोई इनकम नहीं है और 115 ए में जो 10% की टैक्स रेट दी है और 4% सेस लगता है, तो मान लो 10.4 है, मैं यहाँ पर सरचार्ज को कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, और इस रेट से आपका टीडीएस भी हो गया है। टीडीएस आपको ध्यान हो सेक्शन 195 में टीडीएस होता है, नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनियों का टीडीएस होता है। तो अगर आपने टीडीएस कर लिया है, ठीक है भाई, जिस रेट से टैक्सेबिलिटी होनी है उस रेट से टीडीएस भी हो गया है और कोई अदर हेड की उसकी दूसरी इनकम भी नहीं है, तो ऐसी स्थिति में उससे रिटर्न फाइल करवाने की कोई जरूरत भी नहीं होनी चाहिए। आप यहाँ पर मेरे साथ रीड भी कर सकेंगे, filing of return of income not required if tax has been deducted. ठीक है, टैक्स हैज बीन क्या है, डिडक्टेड। तो जो भी, जो भी टैक्स रेट लग रही है उसके ऊपर, चाहे 115 ए वाली लग रही हो या डी टी डबल ए वाली लग रही हो, जो भी टैक्स रेट है उस टैक्स रेट से अगर उसका taxation हो रहा है और उस रेट से टीडीएस काट लिया गया है, तो फिर उससे रिटर्न फाइल करवाने की कोई भी क्या नहीं होनी चाहिए, जरूरत नहीं होनी चाहिए। I think बात समझ में आ गई होगी, समझ में आ गई है कमेंट करके मेंशन कर दो, लेकिन सुन लेना क्वेश्चन सॉल्व करते समय ये बात बड़ी ध्यान देने की, इंडस्ट्रियल पॉलिसी या गवर्नमेंट से एग्रीमेंट अप्रूव्ड होना चाहिए। और दूसरी बात, इंडिया में पीई हो लेकिन वो इफेक्टिवली कनेक्टेड नहीं होना चाहिए उस राइट प्रॉपर्टी और उस कॉन्ट्रैक्ट से। ठीक है, इसके बाद मैं कंपैरिजन कराता हूँ मैं आपको सेक्शन किससे, 44 किससे, डीए से। यहाँ तक बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके आप मेंशन कर दो। हाँ जी, तो सेक्शन 44 डीए वही रॉयल्टी पे लगता है, वही फी फॉर टेक्निकल सर्विस पे लगता है। वो तब लगता है जब आपका इंडिया में परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट होता है, fix place of business profession होता है, प्लस वो जो राइट आपने दिया है, patent copyright trademark know how जो दिया है, वो जो आपने इनटेंजिबल प्रॉपर्टी दी है, वो जो आपने मैनेजरियल टेक्निकल कंसल्टेंसी सर्विस का जो कॉन्ट्रैक्ट करा है, वो इफेक्टिवली कनेक्टेड होना चाहिए उस पीई से और उस फिक्स प्लेस ऑफ किससे, बिजनेस और प्रोफेशन से। तो सेक्शन 44 डीए क्या होगा, एप्लीकेबल होगा। तो आप देख पाएँगे परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है, fix place of business profession है, प्लस वो जो राइट प्रॉपर्टी और जो कॉन्ट्रैक्ट किया गया है वो इफेक्टिवली कनेक्टेड होना चाहिए उस पीई से, उस फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन से, तो सेक्शन 44 डीए एप्लीकेबल होगा। जब सेक्शन 44 डीए क्या होगा, एप्लीकेबल होगा, ठीक है ना, 44 डीए क्या होगा, एप्लीकेबल होगा, तो इंडिया में पीए तो आपकी टैक्सेबिलिटी वैसी होगी जो जैसे आपकी नॉर्मली होती है। नॉर्मली का मतलब है अगर आप फॉरेन कंपनी हो तो फॉरेन कंपनियों पे 40% की टैक्स रेट होती है। अगर आप फर्म हो, ठीक है, द फर्म पे जो भी टैक्स रेट एप्लीकेबल होती है 30% है। अगर आप इंडिविजुअल हो तो आप पे जो भी स्लैब रेट है, तो मतलब 44 डीए का मतलब है टैक्सेबिलिटी क्या होगी, बड़ी नॉर्मल होगी जैसे होती है। तो फॉरेन कंपनियों पे 40% होती है तो 40% होगी, जो सरचार्ज लगना है सरचार्ज लगेगा, जो सेस लगना है सेस लगेगा। अगर आप फॉरेन कंपनी नहीं हो तो जो भी नॉर्मल टैक्स रेट है वो आप पे क्या होगी, एप्लीकेबल होगी।
ओके, जब आपका taxation ही क्या होगा, नॉर्मल होगा, तो आप इसमें से आप अपने खर्चों की डिडक्शन ले सकोगे। भाई आपका इंडिया में पीई है तो आपने उसका रेंट वेंट की डिडक्शन भी लोगे, वहाँ की स्टाफ की भी क्या लोगे, डिडक्शन लोगे। तो जब हम टैक्सेबिलिटी आपकी कोई स्पेशल 10% वाली नहीं कर रहे, नॉर्मली कर रहे हैं, तो नॉर्मली जो आपका हक है, नॉर्मली आपका हक क्या है, नॉर्मली आपका हक है कि उस इनकम को कमाने के लिए जो भी क्या करे गए, खर्चे किए गए, उसकी आप क्या लेना, डिडक्शन लेना। ध्यान रख लेना क्वेश्चन सॉल्व करते समय आप इसमें से उन्हीं खर्चों की डिडक्शन लेना जो होली एक्सक्लूसिवली, होली एक्सक्लूसिवली का मतलब होता है 100% उस इनकम को, उस रॉयल्टी को और फी फॉर टेक्निकल सर्विस को। उस रॉयल्टी का मतलब है जो उस पीई से क्या है, इफेक्टिवली कनेक्टेड है, जो किया गया है उस खर्चों की आपको क्या मिलेगी, डिडक्शन मिलेगी। तो देखिए वर्ड होली एक्सक्लूसिवली है फॉर सच पी जो उससे कनेक्टेड है। और दूसरा आपको उन खर्चों की भी डिडक्शन मिल जाएगी। मान लीजिए आपका कोई हेड ऑफिस है या आपकी बाहर कोई दूसरी ब्रांच है, उन्होंने आपके लिए कोई एक्सपेंडिचर करा, उन्होंने करा और आपने उसका एक्चुअल रिम्बर्समेंट कर दिया। एक्चुअल रिम्बर्समेंट ध्यान रखना है, उन्होंने कोई खर्चा करा है आपके लिए और बाद में आपने उनका उनको रिम्बर्समेंट कर दिया है, तो ऐसे खर्चे की जो एक्चुअल रिम्बर्समेंट होगा जो head of to head office को या अदर ब्रांच को, अदर ब्रांच को, तो उसकी भी आपको क्या मिल जाएगी, डिडक्शन मिल जाएगी, उसकी भी आपको डिडक्शन मिलेगी। इसके अलावा और किसी भी खर्चों की क्या नहीं मिलेगी, डिडक्शन नहीं मिलेगी। मान लीजिए हेड ऑफिस कोई जनरल खर्चा करता है और जनरल खर्चे में आपको आपका शेयर दे देता है, तो उस खर्चे की डिडक्शन नहीं मिलेगी। ओनली किसकी मिलेगी, जो एक्चुअल क्या होगा, एक्चुअल एक्सपेंडिचर इंकर्ड करा है हेड ऑफिस ने या फिर अदर ब्रांच ने, उसका जो रिम्बर्समेंट करा है उसकी मिलेगी, तो उसकी आपको क्या मिल जाएगी, डिडक्शन मिल जाएगी। Royalty fee for technical service आपको मालूम है एक एक्टिव इनकम है, इसमें से आपको चैप्टर सिक्स ए की डिडक्शन मिल जाएगी, वो तो 115 ए में भी मिली थी क्योंकि एक्टिव इनकम है। लॉसेस को सेट ऑफ करना आपका हक है, चाहे 44 डी ए एप्लीकेबल हो चाहे 115 ए एप्लीकेबल हो, वो आपका हक है, नहीं छीना जा सकता। आप इस इनकम में से क्या कर सकते हो, आप लॉसेस भी सेट ऑफ कर सकते हो। हाँ, एक बात ध्यान रखना, 115 ए में जब खर्चों की कोई डिडक्शन ही नहीं मिलती है तो आपको कोई लॉस नहीं आ सकता, ठीक है। लेकिन जब 44 डी ए एप्लीकेबल होता है और खर्चों की डिडक्शन मिलती है तो हो सकता है रिसिप्ट से ज्यादा खर्चे हो तो आपको यहां पर क्या आ सकता है, लॉस भी आ सकता है। ओके, यहाँ आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स की क्या करवानी होगी, ऑडिट करवानी होगी, और 115 ए में तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स और ऑडिट उसकी कोई भी क्या नहीं है, रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो ये हमारा सेक्शन था 44 डी ए और 115 ए, ठीक है। बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी। तो ये हमने टैक्सेबिलिटी भी पढ़ ली, रॉयल्टी और फी फॉर टेक्निकल सर्विस की। तो बड़ी विशेष बातें मैंने पॉइंट से बताई है कि क्या बताई है। रॉयल्टी के लिए मैंने एक आपको जीएसएम और जीएसएम के अंदर एंड्रॉइड सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर और उसके अंदर विंडोज वाली क्या करी बात बताई। दूसरी बात मैंने आपको बताई थी अपलिंकिंग और डाउनलिंकिंग वाली, वो भी एक विशेष बात है, एग्जाम में आई है। एक बात मैंने बताई थी इंडस्ट्रियल कॉमर्शियल साइंटिफिक इक्विपमेंट, वो बताई, और एक बात बताई थी इनके लिए सर्विस फी जो होती है वो सब क्या है, रॉयल्टी है।
आपको टैक्सेबिलिटी के लिए बता दी कि इंडिया में पीई नहीं है और अगर पीई है तो वो इफेक्टिवली कनेक्टेड नहीं होना चाहिए, तो 115 ए लगेगा। इंडस्ट्रियल पॉलिसी में मैटर कवर हो या फिर एग्रीमेंट गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हो या फिर पेमेंट खुद ही कौन कर रही हो, गवर्नमेंट कर रही हो। तो ये सारी बातें मैंने यहाँ पर बता दी। अब मैं आपको उसकी टैक्सेबिलिटी बता रहा हूँ, किसकी, डिविडेंड की। रॉयल्टी की टैक्सेबिलिटी आ चुकी है, सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे, सारे ही क्वेश्चन क्या हो जाएँगे, सॉल्व हो जाएँगे, कहीं पर कोई भी क्या नहीं आएगी, दिक्कत नहीं आएगी पास्ट एग्जाम का, ठीक है। और आई थिंक मेरे ख्याल से शायद इसका प्रैक्टिकल अपलोडेड है, क्योंकि उसको अपलोड करने की डायरेक्शन मैंने कल ही क्या कर दी थी, दे दी थी, तो मेरे ख्याल से शायद अपलोडेड हो चुका होगा। तो आज इस Revision के बाद में NR Taxation का जो प्रैक्टिकल है आप कर लीजिएगा, और आप करते समय फील करेंगे कि आपको एहसास होगा कि आपको एक भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं हो रही है, जबकि सारे के सारे क्वेश्चन तो पास्ट एग्जामिनेशन के हैं, सारे क्वेश्चन ही कौन से पास्ट एग्जामिनेशन के, लेकिन आपको सिंगल क्वेश्चन में भी दिक्कत नहीं होगी, दिक्कत नहीं होगी। रीजन बीइंग क्या है, जो बातें एग्जाम में पूछी गई ना उन्हीं चीजों पे मैं आपको फोकस करके बता रहा हूं। इंडस्ट्रियल कॉमर्शियल इक्विपमेंट हो गया, इंडस्ट्रियल पॉलिसी हो गई, पीई से इफेक्टिवली कनेक्टेड ना हो, ये सारी बातें मैं फोकस कर रहा हूं और यही चीजें पूछी गई है, तो आपको चीजें बड़ी आसान लगने लगेगी, ठीक है। अच्छा, एक चीज और जानना चाहोगे तो देखिए लीजिए और बता देता हूं। मान लीजिए क्या आता है, एग्जाम में क्वेश्चन आया, नहीं मानना क्या एग्जाम में क्वेश्चन आया, ओके, ये आपने रॉयल्टी और फी फॉर टेक्निकल सर्विस का क्या करा, पेमेंट करा, royalty fee for technical service का पेमेंट करा। पेमेंट किसको करा, ऐसे पर्सन को करा जो नोटिफाइड जुरिस्डिक्शनल क्या है, एरिया में है, उसको आपने पेमेंट करा। तो अभी तो हमने पढ़ा है कि उसकी taxability at the rate of कितने से होती है, 10% से होती है, प्लस आप उस पर सेस मान लीजिए। लेकिन जब क्वेश्चन में आएगी बात और टीडीएस वाली बात आएगी तो आपको ध्यान होना चाहिए, जब अपन ने section 194 A person located in notified jurisdictional area पढ़ा था तो अपन ने टीडीएस पढ़ा था कि टीडीएस तो होगा एट द रेट ऑफ कितने से, 30% और 4% cess is equal to 31.2% से। टैक्सेबिलिटी 10% से हो जाएगी, वो इंडिया में रिटर्न क्या करे, फाइल करे, ठीक है, टैक्सेबिलिटी 115 ए से हो जाएगी, ठीक है, लेकिन उसका जो टीडीएस होगा वो टीडीएस किससे होगा, 94 ए के क्या होगा, प्रोविजन से होगा। और ज्यादा टीडीएस कट गया है तो वो रिटर्न फाइल करके उसका क्या ले सकेगा, रिफंड भी ले सकेगा। ये बात भी एग्जाम में पूछ ली गई है अभी लेटेस्ट attempt में। तो बड़ी सिंपल सी बात है, टैक्सेबिलिटी 115 ए से हो जाएगी, लेकिन टीडीएस किससे होगा, 94 ए से ही होगा, क्योंकि वो क्या है, ओवरराइडिंग सेक्शन है, ठीक है। तो ये बात भी क्या कही गई है, एग्जाम में पूछी गई है। चलो अब मैं बताता हूं किसको लेके, डिविडेंड को लेके। ये बात भी एग्जाम में पूछी गई है, स्टूडेंट इसको रॉन्ग करके आए हैं, रॉन्ग करके आए हैं, ठीक है। तो मैं प्रिपरेशन ही कैसे कराता हूं, न्यूमेरिकल बेस। मैं आपको पढ़ाने से पहले पास्ट एग्जामिनेशन आरटीपी के सारे न्यूमेरिकल्स देख चुका होता हूं और फिर मुझे मालूम पड़ जाता है कि इंस्टीट्यूट इस तरीके से पूछता है, तो स्टूडेंट को Revision भी क्या कराना है उसी तरीके से कराओ जिस तरीके से ICAI क्या कर रहा है, पूछ रहा है।
तो डिविडेंड इनकम की बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी की। अच्छा, किसी को ये होता है कि ये नॉन रेसिडेंट के बाद में ये अलग से फॉरेन कंपनी क्यों लिखते हैं, तो ऑलरेडी मैंने पहले के Revision वीडियो में बताया है, जिन्होंने नहीं देखे हैं उनके लिए बता दूँ, फॉरेन कंपनी रेसिडेंट भी हो सकती है और होने में क्या हो सकती है, नॉन रेसिडेंट भी हो सकती है। तो इवन वो रेसिडेंट भी है तो भी वो यहाँ पर क्या हो रही है, कवर हो रही है, ठीक है ना। तो फॉरेन कंपनी भी इंडिया में क्या हो सकती है, रेसिडेंशियल हो ही सकती है, रेसिडेंशियल स्टेटस से होता है वो। तो ध्यान से समझ लीजिएगा, बड़े ध्यान से समझिएगा। अगर आपको डिविडेंड की इनकम मिल रही है नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को, कहाँ से मिल रही है, बिजनेस ट्रस्ट से मिल रही है, ठीक है। आप यूनिट होल्डर हो, आपको बिजनेस ट्रस्ट से क्या मिल रहा है, डिविडेंड मिल रहा है। विशेष बात है, बिजनेस ट्रस्ट को डिविडेंड कहाँ से मिला, एसपीवी से मिला। एसपीवी एक इंडियन कंपनी थी जिसके अंदर बिजनेस ट्रस्ट का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट था, और अगर उस एसपीवी ने 115 बी डबल ए ऑप्ट कर रखा था, कंसेशनल जो कंसेशनल टैक्स रिजीम है कंपनियों के लिए 25% वाली, वो उन्होंने क्या कर रखी थी, ऑप्ट कर रखी थी। तो ऐसी स्थिति में यूनिट होल्डर के लिए वो डिविडेंड की इनकम टैक्सेबल होती है। 115 ए बोलता है कि उसकी taxability at the rate of कितने से होगी, 20% से होगी। ये लीजिए, at the rate of 20% से होगी। लेकिन विशेष बात है, जब आपको बिजनेस ट्रस्ट का Revision कराया था तो बताया था टीडीएस 194 एलबीए में था और वहाँ पर रेट 10% ही लिखी हुई है, जबकि टैक्सेबिलिटी 20 है, लेकिन टीडीएस कितने से हो रहा है, 10% से हो रहा है। विशेष बात ध्यान रखना, टैक्सेबिलिटी तभी होगी जब उस एसपीवी ने 115 बी डबल ए क्या कर रखा हो, ऑप्ट कर रखा हो। ये लीजिए, मैंने रेडीमेड लिखा है, 115 बी डबल ए ऑप्ट करा है, आपको बिजनेस ट्रस्ट से डिविडेंड मिला है, बिजनेस ट्रस्ट को एसपीवी से मिला है। ओके, विशेष बात है, क्वेश्चन करते समय घबराना नहीं है इस बात से कि आपने वो जो बिजनेस ट्रस्ट में इन्वेस्टमेंट करा, आईएनआर में करा या फॉरेन करेंसी में करा। बस यही बातें एग्जाम में स्टूडेंट से रॉन्ग करवा देती है क्वेश्चन, क्योंकि वो कह देते इंडियन करेंसी में करा। ओके, और जब मैं ये PDF क्या करता हूँ, बनाता हूँ, तो मैं ऐसा नहीं शॉर्ट कर दूँ, मैं सारी चीजें मेंशन करता हूँ और यही चीजें एग्जाम में आएगी। बाकी तो हर कोई याद कर लेगा 20% की रेट है, ठीक है ना, ये भी याद कर लेगा कि टीडीएस तो 10% से होता है, लेकिन क्वेश्चन जब कहेगा ना कि बिजनेस ट्रस्ट में इन नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी ने इन्वेस्टमेंट तो किसमें करा था, आईएनआर में करा था, तो क्वेश्चन सॉल्व करते समय तोते उड़ जाएँगे। फिर याद करोगे यार 115 ए में, ठीक है ना, क्या फॉरेन करेंसी ही लिखा था या दोनों लिखा था या कुछ नहीं लिखा था, फिर याद नहीं आएगा। तो रेडीमेड बता रहा हूँ, आईएनआर में करा हो या फॉरेन करेंसी में करा हो, डिविडेंड की टैक्सेबिलिटी 20% से होगी।
आपको शेयर से क्या मिल रहा है, डिविडेंड मिल रहा है, डजेंट मैटर कि आपने वो शेयर्स आईएनआर में, हो सकता है भाई आप नॉन रेसिडेंट हो, इंडिया में आपका कोई घर हो, वहाँ से रेंट आता हो, उस रेंट से आपने क्या खरीद लिए, शेयर्स खरीद लिए। आपको इंडिया में कोई कैपिटल एसेट हो, उसको बेचा हो, कैपिटल गेन आया हो और कैपिटल गेन को आपने किसी शेयर्स में इन्वेस्ट कर दिया हो, तो आपने वो शेयर्स चाहे आईएनआर करेंसी में लिए हैं चाहे फॉरेन करेंसी में लिए हैं, शेयर से जो डिविडेंड मिल रहा है नॉन रेसिडेंट को या किसको, फॉरेन कंपनी को, टैक्सेबिलिटी उसकी 20% से होगी। रेडीमेड लिख दिया आईएनआर और फॉरेन करेंसी है। लेकिन ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन आपको म्यूचुअल फंड की यूनिट्स का आ गया, यूटीआई की यूनिट्स का आ गया, UTI unit trust of India mutual fund की जो यूनिट्स होती है वहाँ से आपको जो डिविडेंड मिल रहा है उसकी टैक्सेबिलिटी भी 20% होगी, लेकिन वो तभी होगी जब वो म्यूचुअल फंड या यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया की जो यूनिट्स है वो आपने फॉरेन करेंसी में ही क्या करी हो, परचेज करी हो, तो ही 20% टैक्सेबिलिटी होगी। बिजनेस ट्रस्ट के केस में आईएनआर या फॉरेन करेंसी कुछ भी हो 20% टैक्सेबिलिटी होगी। शेयर से डिविडेंड मिल रहा है टैक्सेबिलिटी 20% से होगी, चाहे आईएनआर में लिया हो चाहे फॉरेन करेंसी में लिया हो। लेकिन यूनिट्स ऑफ म्यूचुअल फंड है या यूटीआई है, अगर परचेज इन फॉरेन करेंसी है तो ही मिलने वाला डिविडेंड की टैक्सेबिलिटी क्या होगी, 20% से होगी। ओके, एक विशेष बात मैंने आपको यहाँ पर क्या कर दी है, बता दी है। वैसे तो डिविडेंड इनकम जो होती है कहाँ पर टैक्सेबल होती है, डिविडेंड इनकम टैक्सेबल होती है कहाँ पर, डिविडेंड इनकम टैक्सेबल होती है हमारे आईओएस हेड के अंदर, ठीक है ना। कहाँ टैक्सेबल होती है, हमारे आईओएस हेड में टैक्सेबल होती है। आईओएस हेड के अंदर आपको मालूम हो डिविडेंड इनकम में से कोई भी खर्चों की डिडक्शन नहीं मिलती है, कोई डिडक्शन नहीं मिलती है एक्सेप्ट इंटरेस्ट। क्यों नहीं मिलती है डिडक्शन? क्योंकि डिविडेंड एक पैसिव इनकम है, कोई एक्टिव इनकम तो है नहीं कि उसको कमाने के लिए कोई स्टाफ क्या करा लगाया हो, उस इनकम को कमाने के लिए कोई जगह क्या ली हो, किराए पे ली हो, तो वो कोई एक्टिव इनकम नहीं है, तो कभी कोई खर्चे अलाउ हो भी नहीं सकते। हाँ, हो सकता है कि आपने जो शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करा है वो लोन लेके करा हो, ठीक है, लोन लेके कराओ तो ब्याज की डिडक्शन हम आपको क्या करते थे, देते थे, आपको ध्यान होगा। वो भी मैक्सिमम डिडक्शन कितनी मिलती है, 20% ऑफ डिविडेंड इनकम की मिलती है। वो भी मैक्सिमम कितनी मिलती है, 20% मिलती है। इसके अलावा और कोई खर्चों की नहीं मिलती है। क्वेश्चन में आ जाए कि डिविडेंड को कमाने के लिए रेंट का खर्चा करा, कुछ स्टाफ का क्या हुआ खर्चा हुआ, कुछ ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हुए, कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी आपको अदर सोर्स में। डिविडेंड इनकम में से सिर्फ एक खर्चे की मिलती है, वो होता है इंटरेस्ट, उसकी भी मैक्सिमम सीलिंग है कितने परसेंट है, 20% है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रख लीजिएगा, नॉन रेसिडेंट को डिविडेंड इनकम है 115 ए वाली, ठीक है, फॉरेन कंपनी को डिविडेंड इनकम है 115 ए वाली। 115 ए का मतलब होता है चाहे आपने आईएनआर में करा हो चाहे फॉरेन करेंसी में करा हो, लेकिन यूटीआई और म्यूचुअल फंड की यूनिट्स के केस में फॉरेन करेंसी जरूरी होती है। तो उस डिविडेंड इनकम की टैक्सेबिलिटी 20% से जो होगी तब आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। कोई का मतलब है वो जो 20% जो आपको इंटरेस्ट की मिलती थी वो भी नहीं मिलेगी यहाँ पर।
ये एक विशेष बात है, जब हमने आपको टैक्सेबिलिटी की रेट स्पेसिफिक कर दी है, ट्वेंटी परसेंट कर दी है। अब मान लो आप फॉरेन कंपनी हो, फॉरेन कंपनियों पर टैक्स रेट वैसे तो फोर्टी परसेंट होती है, जब हमने आप पे कंसेशनल ट्वेंटी परसेंट रेट कर दी है तो मान के चलिए कि इस इनकम में से कोई खर्चों की डिडक्शन नहीं मिलेगी और जो ब्याज की मिलती थी वो भी क्या होगी, नहीं मिलेगी। ठीक है, पहली बात तो इनकम पैसिव है तो वैसे ही नहीं मिलनी, और जो ब्याज की मिलती थी वो भी नहीं मिलनी क्योंकि रेट क्या कर दी है, ट्वेंटी परसेंट कर दी है। ठीक है, यूटीआई का डिविडेंड अगर आईएनआर में मिला तो क्या रेट होगी, तो कोई स्पेशल रेट नहीं होगी, normal tax rate, foreign company हो तो फोर्टी परसेंट होगी। ठीक है, ये बात, ये बात मैं अभी आपको ग्रेजुअली आपको क्या करूँगा, अभी जैसे इंटरेस्ट पे आएँगे ना तो मैं आपको खास बातें बताऊँगा। ठीक है, ये एनआर के taxation के क्वेश्चन आपको टफ जो लगते हैं या आपके रॉन्ग जो होते हैं वो अब नहीं होंगे, मैं रेडीमेड चीजें आपको बता दूँगा, रेडीमेड बता दूँगा। बीस परसेंट रेट दे दी, इसका मतलब थोड़ी ना हर जगह बीस लग जाएगी। जब बीस नहीं लगेगी तो आप पे जो नॉर्मल रेट जो भी एप्लीकेबल है आपका रेसिडेंशियल स्टेटस के अकॉर्डिंग वो रेट लगेगी आपके ऊपर। तो ये बात आप ध्यान रख लेना, ध्यान है ना, ये यूटीआई म्यूचुअल फंड वाला नहीं आएगा क्वेश्चन, मालूम है कौन सा आएगा, शेयर्स वाला आएगा, बिजनेस ट्रस्ट का आएगा। और क्वेश्चन में देंगे कि इन्वेस्टमेंट किसमें करा, आईएनआर में। वहाँ फिर आपको ऐसा लगेगा आईएनआर में कराना तो यार कंसेशनल बीस थोड़ी देंगे, लेकिन बीस क्या कर देना है, दे देना है। फिर उसमें से वो क्वेश्चन में खर्च इंटरेस्ट की डिडक्शन, इंटरेस्ट भी देंगे। फिर मन में आएगा यार डिविडेंड में से तो इंटरेस्ट डिडक्शन मिल जाती है मैक्सिमम ट्वेंटी परसेंट, वो भी आपको यहाँ पर क्या होगी, नहीं मिलेगी। ठीक है, तो आई थिंक आपको बात समझ में आ गई है। अगली बात याद करने का तरीका बता देता हूं। देखो रॉयल्टी तो एक एक्टिव इनकम थी, फी फॉर टेक्निकल सर्विस एक एक्टिव इनकम थी, लेकिन डिविडेंड कमाना, ब्याज कमाना कभी कोई एक्टिव इनकम नहीं होती है, ये बैठे बैठे की इनकम होती है। पैसिव क्या होती है, इनकम होती है। इस पैसिव इनकम में से आपको कोई भी चैप्टर सिक्स ए की क्या नहीं मिलेगी, डिडक्शन नहीं मिलेगी। ठीक है, चैप्टर सिक्स ए की डिडक्शन नहीं मिलेगी। हाँ, लॉसेस को सेट ऑफ करना वो तो आपका जन्म से क्या है, हकदार है। क्यों? हाँ, जन्म से आप उसकी क्या हो, हकदार हो, क्योंकि टैक्सेबिलिटी असेसी की होती है। तो अगर एक जगह इनकम है दूसरी जगह लॉस है तो सेट ऑफ तो होना ही चाहिए। तो लॉसेस बिल्कुल क्या हो जाएँगे, सेट ऑफ हो जाएँगे। कोई खर्चों की डिडक्शन क्या होगी, नहीं मिलेगी आपको, और कोई भी चैप्टर सिक्स ए की डिडक्शन नहीं मिलेगी क्योंकि ये एक पैसिव इनकम है। हाँ, एटीएलए की मिल जाती है, वो आईएफएससी वालों को होती है। हाँ, आपको रिटर्न भी फाइल करने की जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है। अगर आपको कोई दूसरी इनकम ही नहीं है, सिर्फ यही इनकम है। ओके, अब एक विशेष बात बता रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा, कान खोल के सुन लीजिएगा, दिमाग के खिड़की दरवाजे खोल लीजिएगा। ये चीजें हैं जो क्वेश्चन रॉन्ग करवा देती है, यही चीजें हैं जो आपको लगता है कि एनआर का taxation बड़ा क्या है, टफ है, और जो है वो मैं इतने रेडीमेड आपको चीजें क्या कर देता हूं, बता देता हूं, सो डेट आपको लगेगा कुछ टफ नहीं है और लगेगा आप प्रैक्टिकल वीडियो देखना, एक घंटे का प्रैक्टिकल वीडियो होगा, मैं तो कहता हूँ 1.5 स्पीड कर लेना, ठीक है, टाइम भी क्या होगा बच जाएगा। एक सिंगल क्वेश्चन आपको नहीं फील होगा कि यार ये क्या हुआ था, ये टफ था, या फिर ये नहीं आ रहा था, या फिर ये सर ने बताया तो ही क्या पड़ा मालूम पड़ा। ईच एंड एवरी क्वेश्चन आपको लगेगा कि नहीं ये क्वेश्चन अब इस attempt में आ जाए, ठीक है ना, हम 100% क्या कर देंगे, सही कर देंगे, जबकि वो पास्ट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। और ये तो हम कह नहीं सकते कि पास्ट एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन आए वो सभी सिंपल आ रहे थे, ओके, ऐसा तो है नहीं। तो क्वेश्चन तो वही आ रहे हैं जो आ रहे हैं और वैसे ही क्या होंगे इस बार आएँगे। बस पहचानना पड़ता है कि ICAI चैप्टर में से पूछता क्या है, कौन से पॉइंट को पूछता है। हम ची-, जिस चीज पे फोकस करते हैं ICAI उस पे फोकस नहीं करता, और जिस चीज पे हम फोकस नहीं करते ICAI क्वेश्चन में उसी चीज पे फोकस कर लेता है। तो बड़ी समझने वाली बात है। अभी मैंने आपको जैसे रॉयल्टी और फी फॉर टेक्निकल सर्विस में क्या बताया, अगर आपको सिर्फ वही इनकम है, टीडीएस आपका क्या हो चुका है, कट चुका है, ठीक है, तो आपको रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। वही सेम चीज मैं यहां पर भी आपको क्या कर रहा हूं, बता रहा हूं। अगर सिर्फ आपको डिविडेंड की इनकम है और आपका टीडीएस कट गया, लेकिन अब बता रहा हूं कैसे, आप देखो टीडीएस हैज बीन डिडक्टेड है, TDS deducted at a rate not less than the rate of tax 115 A. इसका मतलब क्या है, बहुत विशेष बात है, सुनो। अगर मान लीजिए 115 ए में तो 20% की रेट दी हुई है डिविडेंड की, और मान लीजिए डी टी डबल ए के अंदर रेट दी हुई है 12% की। अब बोलिए as per section 90 A sub section 2 कौन सी रेट से टैक्सेबिलिटी होगी? टैक्सेबिलिटी 12% की रेट से होगी, ठीक है, टैक्सेबिलिटी 12% की रेट से होगी। जब 12% की रेट से टैक्सेबिलिटी होगी तो आप टीडीएस भी कितने से काटोगे, 12% से काटोगे। अब 12% से आपने टीडीएस भी क्या कर लिया, काट लिया, उसकी कोई और इनकम भी नहीं है, क्या अब रिटर्न फाइल करना जरूरी है क्या? आंसर इज यस, क्योंकि लॉ ने क्या कहा, लॉ ने कहा रिटर्न फाइल करना जरूरी नहीं है अगर टीडीएस कट गया हो, लेकिन टीडीएस कटा हो कौन सी रेट से, 115 ए की रेट से। अगर 115 ए की कम रेट से क्या कटा है, टीडीएस कटा है, तो ये पैसिव इनकम है, आपको रिटर्न क्या करना पड़ेगा, फाइल करना पड़ेगा, ठीक है। और मैंने रेडीमेड लिख दिया है, अगर टैक्स डिडक्टेड है at a rate less than rate 115 A तो आरओआई फाइल करना पड़ेगा, example D T double A rate. बस यही पॉइंट आता है, यही चीजें आती है और तोते उड़ जाते हैं और मैक्सिमम के रॉन्ग हो जाते हैं, और सेंटर से निकलने के बाद कहते हो मैंने भी यही करा, रिटर्न फाइल नहीं करना, तूने भी क्या करा, रिटर्न फाइल नहीं करना, हम सबका सही हो गया, जबकि रॉन्ग सबका होता है। तो ध्यान रखना, अगर रॉयल्टी है और फी फॉर क्या है, टेक्निकल सर्विस है, ये एक कौन सी इनकम है, एक्टिव इनकम है, ये तो कौन सी इनकम है, एक्टिव इनकम है। तो चाहे टीडीएस 115 ए की रेट से कटा हो, चाहे डी टी डबल ए की रेट से कटा हो, कट गया, आपको रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है अगर आपकी कोई दूसरी इनकम नहीं है। लेकिन कौन सी इनकम है, डिविडेंड इनकम है, और अभी मैं आपको बता देता हूं दूसरी बात भी, इंटरेस्ट भी एक कौन सी इनकम है, पैसिव इनकम है। इंटरेस्ट भी कौन सी इनकम है, एक पैसिव ही क्या है, इनकम है। अगर इसमें से क्या कटा, टीडीएस कटा, और वो कौन से से कटा हो, 115 ए से ही कटा हो, तो रिटर्न फाइल करना क्या नहीं होगा, जरूरी नहीं होगा। ठीक है, तो क्या नहीं होगा, जरूरी नहीं होगा। I think ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी। ओके, एमसीक्यू में पूछ लेंगे ना तो बाकी स्टूडेंट के जो नहीं सुन रहे ना तोते उड़ जाएंगे उनके वहां पर। ठीक है, अब मैं आपको लेकर आ रहा हूं किस पे, इंटरेस्ट पे लेके। इंटरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको लगता है सबसे सिंपल इसमें क्या है, इंटरेस्ट है, 5% की रेट है, और मैं कह रहा हूं इसके अंदर सबसे टफ जो है NR Taxation में वो इंटरेस्ट ही था, इंटरेस्ट ही है। ठीक है ना, वो क्या है, इंटरेस्ट ही है। ओके, तो आप यहां पर देखिए, और बस अगले वाले ही पेज पे ये वाला PDF क्या होगा, फिनिश हो जाएगा, और आपको फिर बिजनेस कनेक्शन भी क्या होगा करवा दूंगा। तो बहुत ही समराइज करा है, लेकिन मैं समराइज के केस में कोई भी पॉइंट छोड़ता नहीं हूं। लिखना मेरे को क्या है, सब है, ठीक है, लिखना सब है। क्यों? क्योंकि कोई छोड़ी चीज नहीं, कोई चीज नहीं छोड़ सकते, एक मार्क्स भी नहीं छोड़ सकते हम। ठीक है, एक वन सिंगल मार्क ये कहते हैं, ये तो छोटा सा है, आने के कोई चांसेस नहीं, बिल्कुल भी रिस्क नहीं ली जा सकती। पढ़ के क्या जाना है, सब जाना है। जो चीज नहीं आती है भले उसको एक बार पढ़ के जाएंगे, पढ़ के सब जाएंगे। और कितनी बार कह चुका हूं, जो चीज आपको लगता है रेलेवेंट नहीं है, ओके, या फिर मैं भी जो कह रहा हूं रेलेवेंट नहीं है, वो जब एग्जाम में आती है बहुत ही सिंपल तरीके से आती है, लेकिन वो सही क्यों नहीं होती है, क्योंकि इररिलेवेंट बता देते हैं, सी कैटेगरी का बता देते हैं, हम एक बार भी उसको पढ़ के ही नहीं आते, तो सिंपल भी कहां से सॉल्व होगा। इसलिए पढ़ के एक बार ही जाना क्या होता है, बड़ा जरूरी होता है। हाँ जी, अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं इंटरेस्ट, ध्यान दे दीजिएगा, फोकस कर लीजिएगा इस बात को लेके। हम्म, ठीक है, इसको पढ़ाने से पहले मैं एक दो तीन लाइंस ये मैं ऐसे तीन कर देता हूं। देखो, हो सकता है यहां पर इंटरेस्ट का taxation हो सकता है, पहले ही बता देता हूं तो आपको दिमाग में आ जाए कि taxation 5% से हो जाए, जो आपको लगता है कि नॉन रेसिडेंट को, अ, ब्याज 5% से टैक्सेबल होता है, हाँ हो सकता है 5 से हो जाए, हो सकता है कि कितने से हो जाए, 20 से हो जाए, 20 से हो जाए। ये भी हो सकता है नॉर्मल टैक्स रेट जैसे फॉरेन कंपनी हो तो 40 से भी हो सकता है, यस यस 40 से भी हो सकता है। तो ये तो क्वेश्चन हमको प्रोविजन बहुत ढंग से मालूम होगा। ढंग से मालूम होने का मतलब है कोई तरीका ऐसा हो जो याद हो जाए, तरीका क्या हो याद हो जाए, क्योंकि इसके लिए कुछ अलग पॉइंट है, इसके लिए अलग पॉइंट है, इसके लिए अलग पॉइंट है, तीनों के लिए पॉइंट अलग अलग है। समझा तो मैं दूंगा, समझ भी लोगे, लेकिन एग्जाम में तो यो, अ, लर्न हुआ होगा तभी लिख पाओगे। तो मैं तरीका आपको क्या कर दूंगा, बता दूंगा, जिससे आपको एग्जाम तक क्या रहेगा, याद रहेगा कि कब 5 लगाना है, कब 20 लगाना है और कब क्या लगा देना है। 5 और 20 दोनों ही नहीं लगेगा। नॉर्मल जो लगता है, नॉर्मल मान लो फॉरेन कंपनियों के क्वेश्चन आने हैं एनआर के केस में तो, तो 40% लग जाएगा। तो बिल्कुल ये पॉसिबल है।
ठीक है, तो सबसे पहले देखो 20 वाला नहीं पढ़ा रहा मैं, 5 वाला क्या करता हूं पढ़ाता हूं। इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड से आपको ब्याज मिल रहा है। देखो जैसी फीलिंग्स में दे रहा हूं आप मन में वैसी फीलिंग्स ले लो, आप इसको समझने का नहीं, आप मन में फीलिंग्स लेने का बात करो। इंफ्रास्ट्रक्चर देश के अंदर पोर्ट बनाने हैं, एयरपोर्ट बनाने हैं, टनल बनानी है, ब्रिज बनाने हैं, रोड बनाने हैं, रेलवे बनाने हैं, इरिगेशन करना है, सैनिटेशन करना है, फलाना करना है, डिमाका करना है, हाउसिंग प्रोजेक्ट, ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के काम करने हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तभी तो देश क्या होगा, डेवलप, समृद्ध कहलाएगा, समृद्ध कहलाएगा। इंफ्रास्ट्रक्चर सॉलिड होना चाहिए, इसके लिए अपन को क्या चाहिए, पैसा चाहिए। अब पैसा चाहिए, दिमाग मत लगाओ कि तूने पैसा आईएनआर में दिया या तूने पैसा किसमें दिया, फॉरेन करेंसी में दिया। तू पैसा हमको इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड में दे। इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड जिसकी खुद की इंपॉर्टेंस आप इस तरीके से फील कर सकते हो, जिसकी खुद की इनकम ही इनकम टैक्स में टेन क्लॉज फोर्टी सेवन से क्या होती है, एग्जेम्प्ट होती है। तो इस तरीके से समझ लेना, जिसकी खुद की इनकम ही एग्जेम्प्ट होती है, जो ज्यादा जिसकी महत्वपूर्ण जरूरत इंफ्रास्ट्रक्चर है, दिमाग ही मत लगाओ पैसा इंडियन करेंसी में दिया या फॉरेन करेंसी में दिया। तू नॉन रेसिडेंट है, तू कोई फॉरेन कंपनी है, तूने पैसा किसमें लगाया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड में लगाया, भले ही इंडियन करेंसी में ही क्या करा लगाया हो, ठीक है ना। तूने हमारा सहयोग करा, हमारे देश के डेवलपमेंट में सहयोग करा है, तेरी टैक्सेबिलिटी जा पांच परसेंट से करते हैं। समझ में आ गई बात, इंडियन करेंसी। अब वहां पर तोते उड़ जाते हैं कि इन्वेस्टमेंट किसमें करा, इंडियन करेंसी में। फिर मन में ख्याल आते हैं यार इंडियन करेंसी में इन्वेस्टमेंट करेगा, इंडिया से कहीं से क्या कमाया, किराया कमाया, रेंट कमाया, ठीक है ना, और उससे उसने क्या कर दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड में करा, ये तो आईएनआर में करा। फिर मन में फीलिंग आएगी इसने देश के लिए क्या विशेष करा, फॉरेन करेंसी तो लाया नहीं, इसको क्यों पांच परसेंट करे। ऐसे ऐसे मन में ख्याल आते हैं और उन ख्यालों से सॉल्यूशन क्या होता है, रॉन्ग होता है। बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके यहां पर आप क्या करो, मेंशन करो कि अब आपके मन में ऐसे ख्याल नहीं आने चाहिए। और yes, Indian currency, foreign currency, taxability क्या होगी, पांच परसेंट होगी। टीडीएस होता है 194 किसके अंदर, एलबी में होता होगा, टीडीएस एलबी के अंदर। ओके, इसके बाद में, इसके बाद में दूसरी बात बताता हूं, कौन सा, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, हाथी इन्वेस्टर्स है, हाथी इन्वेस्टर्स, ठीक है ना, हाथी इन्वेस्टर्स है, भारी भरकम फॉरेन इंस्टीट्यूशनल है, इंस्टीट्यूशनल है, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल है, फॉरेन तो है ही, इन्वेस्टर तो है ही, लेकिन बीच में है कौन सा, इंस्टीट्यूशनल है, मतलब हाथी इन्वेस्टर्स हैं। जब हाथी इन्वेस्टर्स इंडिया में आ रहे हैं तो उनका तो ढोल नगाड़े बजा के क्या करो, स्वागत करो। इंडियन करेंसी लाए या फॉरेन करेंसी लाए, उनका तो हाथ जोड़ के स्वागत करो कि आप आओ तो सही इंडिया में, आप इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से बस आप हमारे देश में क्या करो, पधारो। तो अगेन बात बता दी मैंने, चाहे इंडियन करेंसी हो चाहे क्या हो, फॉरेन करेंसी हो।
ठीक है, इंडियन करेंसी हो या फॉरेन करेंसी हो, इनके केस में भी टैक्सेबिलिटी कितने से हो जाएगी, पांच परसेंट से हो जाएगी, ठीक है ना। अगर किसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड में, आरडीबी बोलता हूं मैं इसको, आरडीबी, ठीक है ना। कब से, 2013 से, और अभी कौन है, 30 जून 2023, ठीक है, 30 जून 2023। तो ये डेट भी क्या है, मेंशन है, तो मेरे ख्याल से डेट तो इतनी रेलेवेंट नहीं होगी इस वाले केस में। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से हाथी आ रहे हैं, आप ध्यान रखना, स्वागत करो उनका, ओके, स्वागत तो बनता है। जैसे वो मूवी भी है शायद दबंग, वो सलमान खान कहता है स्वागत नहीं करोगे हमारा, तो करेंगे भाई स्वागत, चाहे इंडियन में लाओ फॉरेन करेंसी में लाओ, आपका स्वागत होगा। और taxation मामूली कितने से होगा, पांच परसेंट से होगा, टीडीएस 194 एलडी होगा। तो दोनों तरीकों को मैंने कुछ ना कुछ मन में ऐसी वर्डिंग्स बोल के मन में फीलिंग डाल दी है कि आपको याद हो जाएगा, चाहे इंडियन करेंसी या फॉरेन करेंसी हो। इसके बाद में अब मैं कोई ऐसे वर्ड नहीं बोलूंगा कि देश के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा चाहिए, हाथी इन्वेस्टर, ऐसे नहीं बोलूंगा। तो समझ में आ जानी चाहिए पैसा किसमें आना चाहिए, फॉरेन करेंसी में। तो अगर किसी भी नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को ब्याज मिल रहा है किसी इंडियन कंपनी से, इंडियन कंपनी से मिल रहा है या फिर किसी बिजनेस ट्रस्ट से मिल रहा है, बिजनेस ट्रस्ट से क्या कर रहा है, मिल रहा है, ध्यान दीजिएगा, किसी इंडियन कंपनी से, इंडियन कंपनी है, क्या है ये, इंडियन कंपनी, या फिर किससे मिल रहा है, बिजनेस ट्रस्ट से मिल रहा है। मनी किसमें करा हो, फॉरेन करेंसी में दिया हो आपने, हमने मनी बोरोड करा हो फॉरेन करेंसी में। यहां पर फिर मैंने ऐसे बात ही नहीं बोली कि आप हाथी इन्वेस्टर्स हो या फिर पैसा हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कर रहे हो, ऐसे वर्ड ही नहीं बोला। तो ध्यान रखना, money borrowed in foreign currency हो, क्या लिया है, लोन लिया है, वही डेट बता दी जून 2023 तक। रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड है, वही डेट है 2023 तक। टैक्सेबिलिटी कितने से होगी, पांच परसेंट से होगी। टैक्सेबिलिटी कितने से होगी, पांच परसेंट से होगी। और अगर आईएफएससी में आप लिस्टेड हो तो कितने से होती है, चार परसेंट से होती है। तो खास बात तो एग्जाम के लिए जरूरी है पांच परसेंट, और मनी बोरोड किसमें हो, फॉरेन करेंसी में हो, ठीक है, मनी मनी बोरोड हो फॉरेन करेंसी में। अब एक बात मैं आपको जो बताना जा रहा हूं, ठीक है ना, बड़ी है क्रूशियल बात है, एग्जाम में अभी तक पूछी नहीं गई है, हो सकता है बताने से और थोड़े से आप क्या हो जाओ, परेशान हो जाओ, लेकिन बिना बताए तो मैं भी नहीं रह पाऊंगा, ओके, और बिना सुने आपको क्लिक भी नहीं हो पाएगी। देखो बिजनेस ट्रस्ट से क्या मिल रहा है, हमको इंटरेस्ट मिल रहा है। हमने बिजनेस ट्रस्ट को क्या दिया, लोन दिया, इन, हमको वहां से इंटरेस्ट मिल रहा है। taxation कितना होगा, पांच परसेंट से होगा। लेकिन विशेष बात है, अगर मैं एक नॉन रेसिडेंट हूं, फॉरेन कंपनी हूं, मैंने बिजनेस ट्रस्ट की क्या लिए, यूनिट्स लिए, मैंने बिजनेस ट्रस्ट की क्या लिए, यूनिट्स लिए, यूनिट होल्डर हूं, बिजनेस ट्रस्ट की क्या लिए, यूनिट ली है, ओके, और वहां से मेरे को इंटरेस्ट तो मिलेगा क्योंकि वहां से डिविडेंड भी आता है, आपको ध्यान दो, रेंटल इनकम भी आएगी, हमको तो इंटरेस्ट भी आएगा, टैक्सेबल होगा क्योंकि बिजनेस ट्रस्ट को एग्जेम्प्ट हुआ था। याद है ना, एक डायग्राम बनाया था, हम यूनिट होल्डर हैं, ये एक बिजनेस ट्रस्ट है और ये एसपीवी है। एसपीवी से बिजनेस ट्रस्ट को मिला, क्या मिला, इंटरेस्ट मिला, तो वो तो इनको क्या हो गया, एग्जेम्प्ट हो गया।
ठीक है ना, वो इनको क्या हो गया, क्लॉज ए से एग्जेम्प्ट हो गया। और हम यूनिट होल्डर को क्या हुआ, टैक्सेबल हुआ। क्या हुआ, टैक्सेबल हुआ। अब मिल तो अपन को बिजनेस ट्रस्ट से ही मिल रहा है। अब इसकी टैक्सेबिलिटी क्या पाँच परसेंट वाली जो बताई है वो होगी क्या? आंसर इज नो, ठीक है ना, आंसर इज नो, क्योंकि वो हो रही है जब अपन ने बिजनेस ट्रस्ट को क्या दिया हो, लोन दिया हो, तो क्या होगी, पाँच परसेंट से होगी, टीडीएस होगा 194 किसके अंदर, एलसी के अंदर। ओके, अब यहाँ पर टैक्सेबिलिटी क्या होगी, यहाँ पर टैक्सेबिलिटी लॉ ने बताई नहीं है, लॉ ने बताई नहीं है, लेकिन ICAI इसको ऐसा मान के चल रहा है जबकि लॉ ने बताई नहीं है। अब ICAI को क्या, कौन से इसको मतलब के किस तरीके से मान रहा है ये तो मुझको ही मालूम नहीं पड़ रहा। ICAI इसको भी मान रहा है कि इसकी टैक्सेबिलिटी भी क्या होगी, पांच परसेंट से होगी, जबकि ऐसा लॉ में है ही नहीं। और मैं आपको बता दूं, बिजनेस ट्रस्ट से यूनिट होल्डर को जब इनकम डिस्ट्रीब्यूट होती है तो आपको ध्यान हो उसका टीडीएस तो 194 एलबीए में कटता है, और यहाँ पर जो अपन बिजनेस ट्रस्ट की बात कर रहे हैं इनका टीडीएस तो 194 एलसी वाला है, तो आप बोल ही नहीं सकते ये लो सर रेट लिखी हुई है ना पांच परसेंट वाली, अरे ये तो पांच परसेंट तब है जब टीडीएस किसमें कटे, एलसी में कटे, और क्या हो, लोन दिया हो आपने, मैंने लोन थोड़ी दिया, मैंने तो यूनिट्स लिए। अब आप पांच परसेंट कैसे कह रहे हो, मेरे पास में रीजन नहीं है, मेरे पास में कोई रीजन नहीं है। बुक्स में कई ऑथर की बुक्स में लिखा हुआ है कि ये 115 ए में रेट लिखी है पांच परसेंट, नहीं लिखी है पांच परसेंट, नहीं लिखी है। हाँ टीडीएस लिखा हुआ है कि पांच परसेंट से होता है, टीडीएस लिखा है पांच परसेंट से। एग्जाम पर्पज से बता देता हूँ क्या होगा, पांच परसेंट से आप इसकी टैक्सेबिलिटी करिएगा। विशेष बात बता देता हूँ, इंडियन करेंसी या फॉरेन करेंसी दोनों ही हो सकती है, क्योंकि बिजनेस ट्रस्ट में हमने कभी नहीं पढ़ा कि नॉन रेसिडेंट ने बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट्स ली हो फॉरेन करेंसी में, तो इंडियन में ली हो चाहे फॉरेन करेंसी में ली हो, वहाँ से उसको जो ब्याज मिल रहा है यूनिट होल्डर को वो टैक्सेबल पांच परसेंट से होगा, टीडीएस 194 एलबीए में होगा। और अगर आपने बिजनेस ट्रस्ट को कोई लोन वोन दिया है, लोन दिया है तो जरूरी होना चाहिए कि वो लोन फॉरेन करेंसी में दिया हो तो टैक्सेबिलिटी पांच परसेंट से होगी। बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके आप यहाँ पर क्या करें, मेंशन करें। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के केस में इंडियन करेंसी फॉरेन करेंसी गई तेल लेने, हाथी इन्वेस्टर एफआईए के केस में फॉरेन करेंसी गई क्या लेने, तेल लेने, कोई सी भी करेंसी हो पांच परसेंट होगा। इंडियन कंपनी या बिजनेस ट्रस्ट को लोन दिया, रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड है, तो फॉरेन करेंसी में अगर लोन दिया है तो पांच परसेंट की रेट से क्या होगा, taxation होगा। हाँ जी, बात समझ में आ गई। अब इसके बाद में, इसके बाद में ठीक है, गवर्नमेंट से आपको क्या मिल रहा है, ब्याज मिल रहा है, गवर्नमेंट से ब्याज मिल रहा है, पांच परसेंट की रेट नहीं है। देखो पांच परसेंट कहाँ था, इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड में, पांच परसेंट था फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर में, पांच परसेंट था किसी इंडियन कंपनी से मिल रहा हो या बिजनेस ट्रस्ट से मिल रहा हो तो पांच परसेंट था फॉरेन करेंसी में। गवर्नमेंट से मिल रहा हो तो पांच परसेंट है ही नहीं। तो अगर आपको ब्याज गवर्नमेंट से क्या हो रहा है, मिल रहा है, तो टैक्सेबिलिटी कितनी है, बीस है। किसी इंडियन कंसर्न से क्या कर रहा है, मिल रहा है, इंडियन कंसर्न से मिल रहा है, जो यहाँ पर क्या नहीं हो रहा, कवर नहीं हो रहा।
यहाँ पर क्या नहीं हो रहा, कवर नहीं हो रहा। जैसे मान लीजिए किसी इंडियन कंसर्न से मिल रहा, बरसों पहले आपने लोन दिया था, यहाँ पर तो डेट है 2012 से लेकर 2023, अगर आपने लोन बरसों पहले दिया, 2002 में दिया, 2005 में दिया, 2000 क्या दिया, 10 में दिया, तो 5% वाली रेट तो एप्लीकेबल हो ही नहीं सकती। तो उस केस के अंदर रेट कौन सी एप्लीकेबल होगी, 20% होगी। और ये भी 20% कंसेशनल रेट है, 20% मान लो आप फॉरेन कंपनी हो तो भी हम आपसे 20% ले रहे हैं, तो ये कंसेशनल रेट है, ये तभी एप्लीकेबल होगी जब आपने फॉरेन करेंसी में क्या दिया होगा, पैसा दिया होगा। तो तो ये इंटरेस्ट की रेट बिल्कुल भी इजी नहीं है। जरूरत है तो मन में एक फीलिंग्स रखने की, तभी एग्जाम तक क्या रहेगा, याद रहेगा। ठीक है, तो मुझे याद है इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड 5% है, हाथी इन्वेस्टर 5% है, वह इंडियन करेंसी फॉरेन करेंसी का कुछ लेना देना ही नहीं है। हाँ, बिजनेस ट्रस्ट से मिल रहा है या किसी इंडियन कंपनी से मिल रहा है जो अभी दिया हो 2012-13 से लेकर 23 के बीच में दिया हो, फॉरेन करेंसी में दिया हो, लोन दिया हो या रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड हो, तो क्या होगा, 5% होगा। एल्स रेट कितनी है, 20 है, लेकिन वो 20 भी कंसेशनल तभी होगी। मन में फीलिंग लाओ, ये 20 भी तो कंसेशनल ही है, स्पेसिफिक कंसेशनल है। कैसे कंसेशनल है, मान लो फॉरेन कंपनी है, यूँ तो टैक्स रेट 40 होती है, अब 20 ही ले रहे हैं तो क्या है, कंसेशनल है। मन में फीलिंग लाना, ये एहसान भी तभी होगा जब मनी बोरोड किसमें हो, फॉरेन करेंसी में हो। गवर्नमेंट से मिले तो क्या है, 20 है, इंडियन कंपनी से कंसर्न से मिले 20 है, जब क्या हो, फॉरेन करेंसी में हो। और नहीं, अगर ये फॉरेन करेंसी में नहीं है तो नॉर्मल टैक्स रेट होगी, और नॉर्मल टैक्स रेट अगर 40 है तो 40 ही लगेगी। तो अब मैंने आपको ये बात बता दी है, बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके मेंशन कर दो। एनआर के taxation में आपको जो आसान लगता है, मैं कह रहा हूं वही चीज सबसे टफ है। जो आपको आसान लगता है कि टैक्स रेट इसकी 5% इंटरेस्ट की बड़ी आसान है, वही सबसे क्या है, टफ है। क्योंकि क्वेश्चन जब इंडियन करेंसी फॉरेन करेंसी में उलझ जाएगा तो आप सुलझ नहीं पाओगे। तो जरूरी है कुछ ऐसी बातें सुन लेना जो एग्जाम तक मन में बैठ जाए। हाथी इन्वेस्टर्स है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऐसी ऐसी बातें करेंगे तो मन में आ जाएगा इंडियन करेंसी हो तो भी 5 है, अभी लोन लिया है, अभी लोन लिया, अभी का मतलब 2012 ते-, 13 से 2023 तक, तो क्या होगा, 5% होगा, फॉरेन करेंसी में दो तो, फॉरेन करेंसी में दो तो, और नहीं तो टैक्स रेट 20 होगी, वो भी 20 तभी होगी जब फॉरेन करेंसी में लोन दो तो। समझ में आ गई बात ये वाली आपके? हाँ जी, इसके बाद में अब जनरल बातें, ये कौन सी इनकम है, ये एक पैसिव इनकम है, और रेट आपकी स्पेसिफिक कर दी, 5 कर दी, 20 कर दी, जब रेट ही आपकी स्पेसिफिक कर दी है तो इसमें से कोई डिडक्शन आपको नहीं मिलेगी। ये एक पैसिव इनकम है, एक्टिव इनकम नहीं है, आपको इसमें से चैप्टर 6 से की भी डिडक्शन नहीं मिलेगी, ना डिविडेंड से मिली, ना आपको किससे मिली, ब्याज से मिली। Royalty fee for technical service में मिल गई थी, वो एक्टिव इनकम थी। लॉसेस को सेट ऑफ करना आपका जन्म से क्या है, अधिकार है, तो लॉसेस इसमें से क्या कर पाओगे, सेट ऑफ कर पाओगे। रिटर्न फाइल करने की जरूरत ही नहीं है अगर कोई दूसरी इनकम है नहीं, सिर्फ यही इनकम है और टीडीएस आपका कटा हुआ है। अगेन बोला था टीडीएस किस रेट से, जो रेट ये दी हुई ना इससे कम रेट से ना कटाओ।
ठीक है, टैक्स डिडक्टेड हो at a rate not less than the rate referred 115 A. मान लो अगर डी टी डबल ए की रेट से कटा है, जो लोअर रेट है उससे कट गया है, तो आपको रिटर्न क्या करना पड़ेगा, फाइल करना पड़ेगा। वो आपको मैंने पहले यहाँ पर बता दिया था कि डिविडेंड इंटरेस्ट पैसिव इनकम है, अगर इसमें कम रेट से कटेगा तो, तो रिटर्न क्या करना पड़ेगा, फाइल करना पड़ेगा। Royalty fee for technical service active income है, चाहे 115 ए की रेट से कटे या डी टी डबल ए की रेट से कटे, कट गया है, आपको रिटर्न फाइल करने की क्या नहीं है, जरूरत नहीं है। तो ये मैंने आपको यहाँ पर क्या कर दिया, बता दिया है। और इस वाले पीडीएफ का तो लास्ट वाला पॉइंट ही क्या कर रहा हूं, बता रहा हूं बस, इस पीडीएफ में बस इतना सही था। ओके, अब इसको समझाना है किस तरीके से। देखो मान लो कोई बाहर की क्या है, बैंक है, ठीक है ना, तो जैसे कि आप मान लीजिए रॉयल, रॉयल स्कॉटलैंड क्या है, बैंक है, उसकी इंडिया में क्या है, ब्रांच है, मतलब उसका इंडिया में पीई है। ओके, बाहर उसका हेड ऑफिस है और दूसरी कंट्रियों में भी उसके क्या होंगे, क्या होंगे, ऑफिसेस होंगे। तो इंडिया का जो पीई है आप इसे क्या मानेंगे, सेपरेट मानेंगे, और बाहर जो हेड ऑफिस है, हालाँकि है तो एक ही है, और बाहर जो इनके ऑफिस है आप इनको क्या मानेंगे, सेपरेट मानेंगे। बहुत सिंपल सी बातें क्या कर रहा हूं, बता रहा हूं, कोई विशेष बात नहीं है। यहाँ की ब्रांच इंडिया में लोगों को क्या देगी, लोन देगी, और लोगों से लोन लेके क्या कमाएगी, ब्याज कमाएगी। जब उसका इंडिया में पीई है और वो लोन उस पीई से इफेक्टिवली कनेक्टेड है तो वो ब्याज की इनकम इंडिया में टैक्सेबल होगी, ये आप वैसे ही कर देंगे। अब इसने लोन देने के लिए बाहर के हेड ऑफिस से भी क्या लिया, लोन लिया, अपनी दूसरी ब्रांचों से भी क्या लिया, लोन लिया। डायग्राम लेके बना दिया मैंने, लोन लिया, लोन लिया तो उनको क्या देगा, ब्याज भी तो देगा। ये लोगों मैंने ब्याज भी लिख दिया, तो लोन लेके उनको क्या दे रहे हैं, ब्याज दे रहे हैं। अब यहाँ पर इस ब्याज की पर्पज से इन दोनों को सेपरेट मानेंगे, एक नहीं मानेंगे। ऐसा नहीं मानेंगे मैंने अपने आप ही को तो दिया है तो अपने आप से कोई इनकम थोड़ी कमा सकते हो, नो, ठीक है ना। इन दोनों को हम क्या मान लेंगे, अलग मान लेंगे। तो ऐसी स्थिति में ये जो हेड ऑफिस जो बाहर का है रॉयल स्कॉटलैंड बैंक का, या इसकी जो दूसरी ब्रांच है, ठीक है ना, दूसरी कंट्री के अंदर, उसको जो इंटरेस्ट मिल रहा है अपने इंडिया की पीई से, वो इंडिया में क्या होगा, टैक्सेबल होगा उनके, वो इनकम उसकी इंडिया में टैक्सेबल होगी। और जब वो इनकम इंडिया में टैक्सेबल होगी तो इंडिया ब्रांच ने, कौन सी ब्रांच ने, इंडियन ब्रांच ने जो उनको इंटरेस्ट दिया है, उस इंटरेस्ट की डिडक्शन उनको यहाँ पर इंडिया में मिलेगी। मतलब पीई की इनकम टैक्सेबल होगी ना, ये इंटरेस्ट की इनकम टैक्सेबल हो रही है, तो ये डिडक्शन भी उनको मिल जाएगी, जो इंटरेस्ट वो क्या कर रहे हैं उनको पे कर रहे हैं, और उनको जो इंटरेस्ट पे कर रहे हैं उनके लिए वो इनकम इंडिया में क्या रहेगी, टैक्सेबल रहेगी, टैक्सेबल रहेगी। अच्छा, मान लो एग्जाम में ये आ जाए कि ये जो ब्रांच है, ये ब्रांच कहाँ पर है, नोटिफाइड जुरिस्डिक्शनल एरिया में है, तो ध्यान रखना नोटिफाइड जुरिस्डिक्शनल एरिया पे सेक्शन 94 ए ओवरराइडिंग सेक्शन लगता है, जिसका टीडीएस होता है at the rate of 30%। Cess तो हमेशा लगाना ही लगाना है आपको, तो 30% से क्या होगा, टीडीएस होगा।
भले ही उसकी टैक्सेबिलिटी 115 ए में पाँच परसेंट से हो जाए, हो सकता है कितने से हो जाए, पाँच परसेंट से हो जाए, ठीक है ना, कितने से हो जाए, पाँच परसेंट से हो जाए, लेकिन टीडीएस तो क्या कटेगा, इसी रेट से कटेगा। तो आई थिंक ये बात समझ में आ गई होगी, डायग्राम से एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। बात यह है इन दोनों को आप अलग-अलग मान लो तो सारी चीजें क्या हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी, ठीक है, सारी चीजें सॉल्व हो जाएगी। और जब उनके लिए वो इंटरेस्ट की इनकम इंडिया में टैक्सेबल है तो ध्यान रखना इंडियन ब्रांच, इंडियन ब्रांच जो है आप उनको टीडीएस काट के क्या करना, पेमेंट करना। टीडीएस नहीं काटोगे तो हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा। खर्चों की डिडक्शन लेनी है ना तो टीडीएस काटना, क्योंकि उनके लिए वो इनकम इंडिया में टैक्सेबल है, और जब इनकम उनकी इंडिया में टैक्सेबल है तो आप क्या काटो, टीडीएस काटो। टीडीएस नॉन रेसिडेंट का 195 में काटते हैं, टीडीएस काटो, और नहीं काटोगे तो 100% क्या हो जाएगा, डिसअलाउ भी हो जाएगा। आई थिंक मेरे ख्याल से ये डायग्राम से आपको बात समझ में आ गई है। तो royal Scotland bank head office और बाहर जो इनकी ब्रांच है, इंडिया की ब्रांच से जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो उनके लिए टैक्सेबल है, और इंडियन ब्रांच उस इंटरेस्ट की क्या ले लेगी, डिडक्शन ले लेगी। आई थिंक मेरे ख्याल से ये बात आपको समझ में आ चुकी है। इसी के साथ में ये पीडीएफ मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, कंप्लीट ही कर दिया। सात पेज का पीडीएफ था, कंप्लीट कर दिया। ओके, हम्म, अब कुछ नहीं, अब बड़ी सिंपल सी बात है, क्या कर रहा हूँ बड़ा बता रहा हूँ, बड़ी सिंपल सी, कुछ विशेष नहीं है अब, ठीक है। तो एनआर के Taxation में ध्यान रखना, ये सेशन खत्म होने के बाद इंटरेस्ट को सबसे पहले समझ लेना, और समझ क्या लेना ये भी समझ लेना कि एग्जाम के दिन जब हम जाएँगे तो इसमें से सबसे पहले क्या देख के जाएँगे, इंटरेस्ट देख के जाएँगे, क्योंकि रेट गड़बड़ हो गई, सॉल्यूशन गड़बड़ हो गया, और रेट गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। मन में फीलिंग समझ लेना, सर ने दिया था हाथी इन्वेस्टर, सर ने बोला था इंफ्रास्ट्रक्चर जो खुद ही एग्जेम्प्ट है, तो क्या आईएनआर और क्या फॉरेन करेंसी मन में आ जाएगा। बाकी के केस में क्या चाहिए, फॉरेन करेंसी चाहिए तभी रेट पांच होगी। ओके, पांच कब होगी, जब अभी लोन दिया हो तो पांच है, पहले के लोन चल रहे हो ना पहले के, तो तो क्या बीस ही है, ठीक है। वो भी कब है, जब फॉरेन करेंसी में दो, और फॉरेन करेंसी में नहीं दो तब तो क्या नॉर्मल टैक्स रेट जो चलती है वो चलेगी। मान लो चालीस है तो चालीस ही चलेगी। गवर्नमेंट से ब्याज मिल रहा है, गवर्नमेंट से ब्याज मिल रहा है, पांच परसेंट लगेगा ही नहीं, कितना लगेगा, बीस ही लगेगा। बस इतनी सी बात है, इतनी सी बात है, रेलेवेंट है। बाकी NR Taxation बिल्कुल सिंपल है। बोलो क्या विशेष बताया मैंने आज, ठीक है। Royalty, fee for technical service, कुछ विशेष बातें नहीं थी। इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट, कॉमर्शियल इक्विपमेंट, उनकी क्या हो गई, सर्विस फी हो गई, डाउन लिंकिंग, अप लिंकिंग, कोई बहुत विशेष बात। जीएसएम, उसके साथ में उसका एंड्रॉइड सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर हार्डवेयर है, उसके साथ में उसका क्या है, विंडोज सॉफ्टवेयर है, कोई बहुत विशेष बातें नहीं बताई है। लेकिन अभी जब पास्ट एग्जाम के आप क्वेश्चन देखेंगे NR Taxation के, आपको एक भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि बड़ा टफ है, इसका मतलब हम समझ ही नहीं पा रहे हैं कि क्या एग्जाम में आता और पढ़ना क्या था।
हाँ जी, बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके आप यहाँ पर मेंशन कर दो। अब इसके साथ में एक टॉपिक और मैं यहाँ पर आपको क्या कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, और वो टॉपिक है मेरे यार नहीं, पिछले वाली शीट में तो होना तो चाहिए था और हाँ हाँ हुआ ना, हम्म, है भाई, मेरे को याद है मैंने तो ठीक है ना बनाए थे प्रिजम्पटिव इनकम भी, नॉन रेसिडेंट फॉरेन स्पोर्ट्समैन की बनाया था, ये है ठीक है, पिछले पीडीएफ में बचा हुआ था प्रिजम्पटिव इनकम। प्रिजम्पटिव इनकम बड़े आसान है, बड़े आसान है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एज सच कुछ खास विशेष इंपॉर्टेंट तो नहीं है, ठीक है ना, खास और विशेष कुछ क्या नहीं है, इंपॉर्टेंट तो नहीं है ये। ओके, सबसे पहले हम देख लेते हैं presumptive income non resident, non resident चाहे फॉरेन कंपनी हो या फर्म हो, मैं बोल तो रहा हूँ फर्म हो, लेकिन जो बिजनेस बताने चाह रहा हूँ वो फर्म या अदर देन कंपनियों की तो बस की बात ही नहीं है, लेकिन प्रोविजन के वाइज से बता रहा हूँ कि कोई भी हो सकता है, लेकिन मन की बात है कि shipping business, airline business other than कंपनियाँ कैसे चलाएगी। तो मन में मैं समझता हूँ कि ये है तो फॉरेन कंपनी है, लेकिन प्रोविजन के हिसाब से बताता हूँ कि कोई भी क्या हो, नॉन रेसिडेंट हो, एंगेज्ड हो बिजनेस ऑफ किसके अंदर, शिपिंग बिजनेस के अंदर, ठीक है। 44 बीस का सेक्शन होता है। प्रिजम्पटिव इनकम है, टैक्स रेट नहीं बता रहा हूँ, ध्यान रखना। अभी जब मैंने आपको 115 क्या बताया था, ए बताया था, जब मैंने आपको क्या बताया था, 115 ए बताया था, तो वहाँ रेटें बताई थी, टैक्स रेट बताई थी। जब टैक्स रेट क्या बताई मैंने आपको, 5% क्या कर दी, टैक्स रेट बता दी, 10% टैक्स रेट बता दी, 20% टैक्स रेट बता दी, तो वहाँ टैक्स रेट बताई थी। अभी ये प्रिजम्पटिव इनकम है, प्रिजम्पटिव टैक्स रेट नहीं है। जैसे अपन 44 एडी करते थे ना, 44 एडी करते थे, एडीए करते थे, एई अपन जो करते थे, वहाँ पर प्रिजम्पटिव इनकम निकालते थे, यहाँ भी प्रिजम्पटिव इनकम है, ठीक है ना। शिपिंग एयरलाइन जो होता, शिपिंग जो होता है, वेसल जो होता है, बहुत क्या होता है, बड़ा होता है, ठीक है ना, बहुत बड़ा होता है। ओके, एयरक्राफ्ट से बहुत बड़ा होता है। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, मैं कुछ इस तरह से बोल रहा हूँ सो डेट आपको याद हो जाए। शिपिंग के केस में रेट है 7.5%, एयरलाइन के केस में रेट रहेगी 5%, ठीक है। क्योंकि मेरे को सिर्फ प्रोविजन नहीं, मेरे को तैयार करना होता है कि एग्जाम में रॉन्ग ना हो, ठीक है ना, गलती से भी ना हो, तो ऐसे मन में फीलिंग दे देता हूँ, अच्छा एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट तो क्या होता है, छोटा होता है तो 5 है, ठीक है, वेसल तो इतने बड़े होते हैं कि उसमें कितने एयरक्राफ्ट भी क्या कर जाते हैं, लैंड कर जाते हैं, तो उसकी रेट क्या हो गई, ठीक है, 50% ज्यादा, मतलब 7.5% हो गई। अब ये 7.5% डीम्ड इनकम किसकी है, तो इंडिया के पोर्ट से, इंडिया के एयरपोर्ट से जो भी माल है, गुड्स है, लाइव स्टॉक्स है, पैसेंजर्स हैं, मेल्स हैं, जो भी गुड्स हैं, क्या हो रहे हैं, लोड हो रहे हैं इंडिया के पोर्ट और एयरपोर्ट से।
पोर्ट की बात करूंगा शिपिंग के केस में, एयरपोर्ट की बात करूंगा एयरलाइन के केस में, लेकिन दोनों की बात में केस में सेम है। उसका क्या होगा, साढ़े सात परसेंट होगा। चाहे वो पैसा आपको इंडिया में रिसीव हो जाए, चाहे वो इंडिया के बाहर रिसीव हो, लेकिन लोडिंग कहां पे हुई है, शिफ्ट कहां से हुए, इंडिया के पोर्ट या एयरपोर्ट से हुए हैं। प्लस, प्लस इंडिया के बाहर के पोर्ट या एयरपोर्ट से अगर कोई भी माल, लाइव स्टॉक, पैसेंजर, मेल्स जो भी क्या हो रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं इंडिया के बाहर से, लेकिन और जा कहां रहे हैं मुझको ये भी मालूम नहीं है, हो सकता है वो किसी और ही देश में क्या कर रहे हो, जा रहे हो, लेकिन बात यह है कि अगर उसका कंसीडरेशन अमाउंट इंडिया में रिसीव्ड हो रहा है, इंडिया में रिसीव हो रहा है, आपको मालूम है इंडिया में अगर कोई भी रिसीव होता है तो वो एक्रूराइज इन इंडिया माना जाता है, तो उसका भी क्या करना होगा, साढ़े सात परसेंट करना होगा। आपको कस्टम में आपको नाम तो ध्यान होगा, शिप डेमरेज चार्जेस होते हैं, हैंडलिंग चार्जेस होते हैं, तो वो जो चार्जेस जो मिल रहे हैं किसको मिलते हैं, शिपिंग कंपनियों को मिलते हैं, तो उसका भी क्या होगा, साढ़े सात परसेंट होगा। अब आप यहां पर देख सकेंगे, ठीक है ना, कहां पर शिफ्ट हो रहा है, इंडिया के पोर्ट या एयरपोर्ट से हो रहा है, क्या हो रहा है, passenger, live stock, mail, goods, ये जो भी हो रहे हैं उसका अमाउंट कहीं पर भी पेबल हो, मैंने लिखा ही नहीं इंडिया में, कहीं पर भी हो उसका साढ़े सात परसेंट होगा। जो शिफ्ट कहां से हो रहे हैं, इंडिया के क्या हो रहे हैं, बाहर से क्या हो रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं, कहां जा रहे हैं मुझको भी मालूम नहीं, मैंने भी नहीं लिखा क्या शिप हुए, पैसेंजर, मेल बैग्स, ये कुछ भी है जो भी हो रहा है। हाँ, अगर वो रिसीव्ड कहां पर है, इंडिया में है, तो भी उसका क्या करना है, साढ़े सात परसेंट करना है, और इसके अंदर इंक्लूड करना है डेमरेज और कौन से शिप डेमरेज और कौन से हैंडलिंग चार्जेस, उसका साढ़े सात परसेंट होगा। प्रिजम्पटिव इनकम है, जब इनकम ही प्रिजम्पटिव कर दिया, मामूली साढ़े सात परसेंट कर दिया, तो बात समझने की है आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगी PGP हेड में। जब आपको PGP हेड में डिडक्शन नहीं मिलेगी तो आप शिप का, एयरक्राफ्ट का डेप्रिसिएशन भी लेस नहीं कर पाओगे, और कोई अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है वो भी लेस नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो भी तो 32 से ही चलता है। लेकिन इनकम बड़ी एक्टिव इनकम है, चैप्टर 6 ए की डिडक्शन आपको मिल जाएगी। लॉसेस है वो आप इस इनकम में से बिल्कुल सेट ऑफ कर सकोगे, लेकिन अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन सेट ऑफ नहीं कर पाओगे क्योंकि उसको PGP हैंडल करता है। हाँ, जब हमने आपकी इनकम मामूली साढ़े सात परसेंट और इतनी मामूली पांच परसेंट क्या कर दी है, निकाल दी है, ओके, आप इसमें से लोअर प्रॉफिट या लॉस कभी क्लेम नहीं कर सकते। इवन अगर आपको एक्चुअली में लॉस हुआ भी है या आपको एक्चुअल में प्रॉफिट साढ़े सात परसेंट या पांच परसेंट से कम हुआ है, आप लोअर प्रॉफिट कभी क्लेम नहीं कर पाओगे, आपको हमेशा ही साढ़े सात परसेंट ही क्लेम करना होगा। ये विशेष बात आपको यहां पर यह भी बता देता हूं, असेसिंग ऑफिसर के पास में यह भी पावर नहीं है कि वो आपकी इनकम इससे ज्यादा क्या कर दे, निकाल दे। मान लो आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में इनकम ज्यादा आ रही है, क्या आ रही है, ज्यादा आ रही है, तो भी इनकम तो क्या रहेगी, साढ़े सात परसेंट रहेगी, पांच ही रहेगी। मतलब एओ पांच साढ़े सात से ज्यादा भी नहीं कर सकता और क्या नहीं कर सकता, कम भी नहीं कर सकता। बस ये सिंपल सी क्या थी बात थी।
ओके, सिंपल सी क्या थी बात थी। अब इसके बाद में रिकवरी एग्जाम में लेके इसको लेके कोई क्वेश्चन वोश्चन आना ही नहीं है, लेकिन बता देता हूं, ये वेसल जब इंडिया से छोड़ के क्या हो रहा होता है, जा रहा होता है, तो उसका मास्टर ऑफ जो वेसल होता है वो छोड़ के जा रहा है, अब वापस दोबारा कब आएगा, नहीं आएगा, तो हम चाहते हैं कि वो टैक्स भर के क्या हो जाए, चले जाए, वो टैक्स भर के क्या हो जाए, चला जाए। तो उसके लिए लॉ ने प्रोविजन बनाया। बता देता हूं क्योंकि लगने मेरे को दो मिनट ही है, लेकिन एग्जाम पर्पज से रेलेवेंट नहीं है। किस्मत ही खराब हो तो एमसीक्यू में पूछ ले तो किस्मत खराब नहीं रहेगी, क्योंकि अब मैं पढ़ा रहा हूं। तो यहां पर ये रिकवरी का सेक्शन है, वन सेवन, कोई प्रिजम्पटिव नहीं है, प्रिजम्पटिव नहीं है। ये इस बात का है कि वो देश छोड़ के जा रहा है, आएगा नहीं आएगा, तो ऐसी स्थिति में उससे टैक्स क्या कर लो, ले लो। तो सेफ साइड उससे टैक्स ले लेते हैं फॉरेन कंपनी के रेट से। अब आपका असेसी आप कोई से भी हो सकते हो, लेकिन मैं खुद ही कह रहा हूं ना, शिपिंग कंपनी वाले अदर देन कंपनी असेसी कैसे होंगे, लेकिन क्वेश्चन पर्पज से मैं बता रहा हूं, असेसी आप कोई भी हो, वो तो अपने सेफ साइड आपसे फॉरेन कंपनियों के जो टैक्स रेट चालीस परसेंट वाली होती है, एप्लीकेबल सरचार्ज और सेस जो होता है, उस रेट से आपसे क्या ले लेंगे, वो टैक्स ले लेंगे। तो टैक्स रेट जो कौन सी होगी, फॉरेन कंपनी होगी, उस रेट से आपसे क्या ले लेंगे, टैक्स ले लेंगे। ओके, हाँ, आप रिटर्न फाइल कर दो, आप रिटर्न फाइल कर दो, आप पे जो नॉर्मल टैक्स रेट होगी वो लगा देंगे। ये जो टैक्स पे कर दिया उसको एडवांस टैक्स की तरह माइनस करके रिफंड बनता होगा तो रिफंड भी क्या कर देंगे, दे देंगे। लेकिन डिपार्टमेंट अपने आप को सेफ साइड रखते हुए आपसे तो फॉरेन कंपनियों वाली टैक्स रेट फोर्टी परसेंट वाली टैक्स रेट से क्या कर लेगा, टैक्स कलेक्ट कर लेगा। कौन से अमाउंट पे, वही डीम्ड इनकम साढ़े सात परसेंट पे। लेकिन ये, ये जो टैक्स कलेक्ट करेगा वो ये साढ़े सात परसेंट वाला कौन सा कलेक्ट करेगा, इंडिया से जो माल क्या हुआ है, शिप हुआ है, पैसेंजर जो शिफ्ट हुए हैं, गुड्स जो शिफ्ट हुए हैं, मेल जो शिफ्ट हुए, सिर्फ उसका साढ़े सात परसेंट, सिर्फ उसी का साढ़े सात परसेंट। इंडिया के बाहर जो शिफ्ट हुआ है उसका नहीं। तो साढ़े सात परसेंट ऑफ किसका, जो भी क्या है, पैसेंजर है, गुड्स हैं, लाइव स्टॉक्स हैं, मेल है, जो शिफ्ट हुए हैं एट पोर्ट इन इंडिया। और ये सिर्फ एयरलाइन वालों पे नहीं, ये सिर्फ शिपिंग वालों पे है, ठीक है, इंक्लूडिंग वो डैमरेज हैंडलिंग चार्जेस जो होते हैं, सिर्फ उसका साढ़े सात परसेंट डीम्ड इनकम निकालेंगे। सेफ साइड रहते हुए फोर्टी परसेंट की टैक्स रेट से टैक्स ले लेंगे, रिटर्न फाइल कर देना, जो पे कर दिया उसको एडवांस टैक्स क्या कर लेंगे, मान लेंगे, और जो रिफंड बनता होगा रिफंड भी क्या कर देंगे, हम आपको क्या कर देंगे, दे देंगे। इसमें से कोई डिडक्शन विडक्शन सेट ऑफ एट ऑफ, कोई चैप्टर सिक्स डिडक्शन, कोई खर्चों की डिडक्शन हम आपको नहीं देंगे यहां पर। ओके, तो ये एक प्रोसीजरल पार्ट था, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं था। इसके बाद में मैं आपको यहां पर पढ़ा रहा हूं फोर्टी फोर कौन सा, अभी जो पढ़ाया था ध्यान ना, फोर्टी फोर बी पढ़ाया था, भूल गए हो तो ये लो फोर्टी फोर बी। तो अब पढ़ा रहा हूं डबल बी नहीं, ट्रिपल बी भी नहीं, बी बी ए पढ़ा रहा हूं, वो एयरलाइन वालों के लिए है पांच परसेंट, बाकी सारी प्रोविजन सेम ही है, ठीक है, खर्चों की डिडक्शन नहीं मिलेगी। ओके, और चैप्टर सिक्स ए की डिडक्शन आपको क्या हो जाएगी, मिल जाएगी भाई, सेट ऑफ एट ऑफ मिल जाएगा, लोअर प्रॉफिट क्लेम नहीं कर सकते। ओके, और लेना कौन सा है, जो माल यहां से शिफ्ट हुआ वो, और जो बाहर से शिफ्ट हुआ लेकिन रिसीव्ड इन इंडिया हो रहा है वो, उसका क्या है पांच परसेंट। हो गई बात। अब मैं आपको करा देता हूं फोर्टी फोर कौन सा है, डबल बी। समझ में आ गई हो तो कमेंट करके आप मेंशन कर दो कि बात समझ में आ गई है।
हाँ जी, कमेंट करके मेंशन कर दीजिए कि यस सर बात समझ में आ चुकी है। हम्म, जल्दी से कमेंट कर दो। 44 डबल बी के अंदर क्या है, इंडिया में मिनरल ऑयल्स का क्या हो रहा है, प्रोस्पेक्टिंग हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, उसका एक्सट्रैक्शन हो रहा है। उसको करने के लिए कोई नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी जो है वो हमको सहायता दे रही है, कैसे सर्विस प्रोवाइड कर रही होगी, या फिर मशीनें हमको क्या कर रही है, हायर पे क्या कर रही है, दे रही है। मशीनें भी क्या करेगी, चाहिएगी ना इन तेल निकालने के लिए, किसका तेल, जमीन में से, उसका प्रोस्पेक्टिंग, प्रोडक्शन, एक्सट्रैक्शन, किस चीज का, मिनरल ऑयल्स का। तो उसके लिए वो हमको सर्विसेज दे रहे हैं या प्लांट एंड मशीनरी हमको हायर पे क्या कर रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो उसकी डीम्ड इनकम मानेंगे कितना, 10% मानेंगे। प्रिजम्पटिव इनकम कितनी हो जाएगी, 10% होगी, ठीक है। यहाँ पर कितनी मानी जाएगी, 10% क्या करी जाएगी, मानी जाएगी। अब 10% किसका लोगे, अगेन सेम बात है। इंडिया में क्या हो रही है, माइनिंग हो रही है। माइनिंग कहाँ पर हो रही है, इंडिया में। प्रोस्पेक्टिंग, एक्सट्रैक्शन, प्रोडक्शन इंडिया में हो रहा है। पेमेंट कहीं पर भी हो, अगर माइनिंग कहाँ पर है, मिनरल ऑयल इन इंडिया, तो पेमेंट कहीं पर भी हो। और अगर माइनिंग बाहर हो रही है लेकिन अमाउंट कहाँ रिसीव हो रहा है, इंडिया में रिसीव हो रहा है, तो भी उसका 10% है। ये उसी तरीके से हो गया जैसे शिपिंग और एयरलाइन में था। तो दोनों केस, अगर मिनरल ऑयल इन इंडिया है तो अमाउंट बाहर रिसीव हो तो भी 10% है, अगर मिनरल ऑयल आउटसाइड इंडिया है लेकिन अमाउंट रिसीव्ड इन इंडिया है तो भी उसका 10% है। मिनरल ऑयल उसके लिए एक्सट्रैक्शन के लिए सर्विस दे रहे हो, प्लांट मशीनरी क्या दे रहे हो, हायर पे दे रहे हो, तो उसका क्या हो जाएगा, 10% हो जाएगा। अब एक बात ध्यान से समझ लेना, आपने ये जो यहाँ पर सर्विसेज दी है या फिर आपने जो इक्विपमेंट उनको हायर पे दी है, ये सर्विस देना या इक्विपमेंट हायर पे देना, ये अगर रॉयल्टी या fee for technical service section 9 sub section 1 clause 6 या क्लॉज 7 में कवर हो रहे हैं, ठीक है, क्लॉज 7 में कवर हो रहे हैं, तो फिर तो ऐसी स्थिति में 44 डबल बी एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है ना, एप्लीकेबल होगा 115 ए जहाँ टैक्सेबिलिटी 10% थी, और अगर इंडिया में पीई हुआ तो 44 डी ए एप्लीकेबल होगा, 144 डबल बी एप्लीकेबल नहीं होगा। तो देखो रेडीमेड लिख दिया, अगर if above is in nature of royalty और फी फॉर टेक्निकल सर्विस, आपने सर्विस दी ना, प्रोवाइडिंग सर्विस है या प्लांट मशीनरी हायर पे दे रहे हो, तो आप जो भी सर्विस दे रहे हो या आप जो मशीनरी हायर पे दे रहे हो, अगर वो क्या है रॉयल्टी और फी फॉर टेक्निकल सर्विस में क्या हो गई, कवर हो गई, तो फिर उसका तो वही होगा 115 ए होगा। प्रिजम्पटिव इनकम 10% नहीं होगा, उस पर फिर टैक्स सीधा टैक्स ही लगेगा पूरे पे, या 44 डी ए में जो नॉर्मल टैक्स रेट है वही लगेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई। यहाँ पर देखो जहाँ रेट 5% थी और जहाँ पर रेट क्या थी 7.5% थी, वहाँ पर मैंने क्या कहा, ना तो लोअर प्रॉफिट क्लेम करने का ऑप्शन दिया, ना एओ के पास में पावर है कि अगर बुक्स में अगर ज्यादा इनकम भी आ रही है तो वो ज्यादा को भी असेस नहीं कर सकता, मतलब ऑलवेज 5 और क्या होगा 7.5 होगा।
लेकिन जहाँ पर 10% है, जहाँ पर क्या है 10% है, वहाँ हमारे पास में क्या ऑप्शन दिया है कि हम लोअर प्रॉफिट क्या कर सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं। और आपको ध्यान है, अगर आपको प्रिजम्पटिव से लोअर प्रॉफिट क्लेम करना होता है तो उसके लिए बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने पड़ते हैं, उसकी ऑडिट करवानी पड़ती है। तो आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करके ऑडिट करवा के आप लोअर प्रॉफिट भी क्लेम कर सकते हो। लेकिन अगेन बात बता देता हूँ, असेसिंग ऑफिसर के पास में यहाँ पर भी पावर नहीं है कि प्रिजम्पटिव से ज्यादा की इनकम को वो क्या कर दे, असेस कर दे। ये पावर उसको दी नहीं गई है सेक्शन से। हाँ, जहाँ 10% है वहाँ लोअर प्रॉफिट हम क्लेम कर सकते हैं, लेकिन जहाँ 5 और 7.5 था वहाँ हम लोअर प्रॉफिट भी क्या नहीं कर सकते, क्लेम नहीं कर सकते। इसके बाद में प्रिजम्पटिव का लास्ट सेक्शन है मेरे पास में 44 कौन सा है, ट्रिपल बी है, ठीक है ना, कौन सा है मेरे पास में 44 क्या है, ट्रिपल बी है। तो मैं तो कहता हूँ सेक्शन तो गए तेल लेने, ठीक है ना, मन में फीलिंग समझ में आनी चाहिए। अगर कोई फॉरेन कंपनी, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कौन सी कंपनी कवर है, फॉरेन कंपनी। वैसे एग्जाम पर्पस के लिए नहीं, आप प्रैक्टिकली बोलूं तो शिपिंग बिजनेस भी फॉरेन कंपनी कर सकती है, एयरलाइन भी वही कर सकती है, ठीक है ना। और ये जो मिनरल ऑयल के लिए, अ, सर्विस देनी है, प्लांट मशीनरी हायर पे देनी है, ये भी एक कंपनी ही कर सकती है, ओके। लेकिन एग्जाम के पर्पज से देखो तो वहाँ पर कोई भी नॉन रेसिडेंट असेसी चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर अब जो ट्रिपल बी पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कौन चलेगा, फॉरेन कंपनी चलेगा। किसमें एंगेज हो, सिविल कंस्ट्रक्शन के अंदर, या फिर जो टर्न की प्रोजेक्ट होते हैं ना, जिनको बटन दबा के क्या हो जाते हैं, इनोग्रेशन करके चालू हो जाते हैं, तो वहाँ पर प्लांट मशीनरी का इरेक्शन करना, टेस्टिंग, कमीशनिंग करना टर्न की प्रोजेक्ट के लिए सिंपल सा है। प्रिजम्पटिव इनकम वही कितनी है, 10% है, वही 10% है। बस फर्क यह है कि यहाँ पर सिर्फ फॉरेन कंपनी कवर है। लोअर प्रॉफिट आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, क्लेम कर सकते हो। मतलब बात, बातें सारी सेम है, बातें सारी सेम है। यहाँ पर मिनरल ऑयल तेल निकाला था आपने, यहाँ पर क्या करोगे, बटन दबा के क्या कर दोगे, चालू कर दोगे। जैसे कई होते हैं ना पावर प्रोजेक्ट होते हैं, ठीक है ना, बटन दबाया पावर प्रोजेक्ट क्या हो गया, चालू हो गया, उसको बोलते हैं टर्न की प्रोजेक्ट। टर्न की मतलब की टर्न करी, वो तो बटन दबा के कर देती और प्रोजेक्ट चालू। तो वो है प्रिजम्पटिव इनकम कितनी रहेगी, 10% रहेगी। इसी के साथ में नॉन रेसिडेंट के प्रिजम्पटिव इनकम के भी सेक्शन 44 बी, 44 डबल बी, 44, अ, बी बी ए और 44 ट्रिपल बी, ये क्या हो गए, कवर हो गए। चारों में हायर प्रॉफिट को असेस करने की पावर नहीं है। हाँ, जहाँ 10% रेट है वहाँ लोअर प्रॉफिट हम क्लेम कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पांच साढ़े सात है वहाँ लोअर भी नहीं कर सकते। इसके बाद में, इसके बाद में, इसके बाद में इस पीडीएफ का तो सेकंड लास्ट ही होगा, ठीक है ना, यस सेकंड लास्ट ही। हेड ऑफिस जो हमारे लिए खर्चा करता है, ठीक है ना, उसमें जो हमारा शेयर होता है उसकी डिडक्शन का सेक्शन है 44 कौन सा है, सी।
ठीक है, सेक्शन 44 सी। तो हेड ऑफिस ने इंडिया की ब्रांच के लिए खर्चा तो करा ही होगा, ठीक है ना, कॉमन खर्चे तो वो करता ही है, जैसे डेटा वेटा खरीदता है फिर उस डेटा का यूज सब कर लेते हैं, सारी ब्रांचें यूज कर लेते हैं, तो इंडिया ब्रांच भी उसका यूज करती है। तो हेड ऑफिस जो क्या करता है, एक्सपेंडिचर करता है, उसमें इंडियन ब्रांच को जो डिडक्शन मिलती है वो कितनी मिलेगी, आइए हम देखते हैं। तो एक तो जितना भी expenditure attributable to Indian branch के लिए करा, मान लो डेटा का यूज 20% किसने करा, इंडियन ब्रांच ने करा, तो जितना भी एट्रीब्यूटेबल खर्चा है वो, और एक मैक्सिमम सीलिंग भी डाली गई है, और मैक्सिमम सीलिंग है 5% ऑफ एडजस्टेड टोटल इनकम, मतलब टोटल इनकम को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे, इन दोनों में से जो लोअर होगा उसकी मिलेगी, मतलब 5% ऑफ एडजस्टेड टोटल इनकम से ज्यादा की नहीं मिलेगी। बात है हेड ऑफिस खर्चा कर रहा है इंडियन ब्रांच के लिए, तो उसकी डिडक्शन का सेक्शन 44 सी है। पहला कंपेयर करने के लिए अमाउंट चाहिए कि उन्होंने जो खर्चा करा है, कॉमन खर्चे करे होंगे ना, जैसे मान लो डेटा के लिए खर्चा करा होगा, कॉमन डेटा है, कॉमन मार्केटिंग क्या है, कॉस्ट है, ठीक है, तो जो कॉमन कॉस्ट है उसमें हमारा एट्रीब्यूटेबल कितना है वो निकाल लेंगे और उसको कंपेयर करेंगे किससे, हमारी एडजस्टेड, हमारी मतलब इंडियन ब्रांच की जो इनकम है, ठीक है, उसका टोटल इनकम को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे, उसका 5% दोनों में से जो लोअर होगा उसकी डिडक्शन मिलेगी। अब ये एडजस्टेड टोटल इनकम क्या होती है, देखो टोटल इनकम तो आप जानते ही हो, जीटीआई में से चैप्टर 6 से की डिडक्शन माइनस करते हो, तो अब उसमें से आप डिडक्शन ऐड कर दो वापस से, भाई टोटल इनकम है, टोटल इनकम को तो एडजस्ट करना है, तो उसमें चैप्टर 6 से की डिडक्शन ऐड कर दो। लॉसेस वॉसेस सेट ऑफ हो चुके होते हैं टोटल इनकम में, वो लॉसेस जो सेट ऑफ हुए उनको भी ऐड कर दो। अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन जो सेट ऑफ हुआ उसको भी क्या कर दो, ऐड कर दो। फैमिली प्लानिंग के कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसको भी ऐड कर दो। और अगर आपने इस सेक्शन की डिडक्शन ली हुई है तो उसको भी क्या कर दो, ऐड कर दो, क्योंकि वो तो अपन निकाल रहे हैं। ये आपका आ चुका है एडजस्टेड टोटल इनकम और इसका क्या होगा, 5%। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, टोटल इनकम में से पहले चैप्टर 6 ए की डिडक्शन ऐड कर दो तो जीटीआई बन जाएगी, फिर जीटीआई में से लॉसेस वॉसेस आपने सेट ऑफ करोगे ब्रॉड फॉरवर्ड वाले, ठीक है ना, तो वो वाले अनएब्जॉर्ब वाले वो भी क्या कर दो, ऐड कर दो। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो हुआ फैमिली प्लानिंग पे वो क्या कर दो, ऐड कर दो। आपकी एडजस्टेड टोटल इनकम आ गई, उसका क्या है मैक्सिमम 5%। लेकिन अगर वो लॉस आ गया तो फिर कैसे करोगे, तो एक काम करना, जो पिछले 3 साल हैं आपके, ठीक है ना, उन पिछले 3 साल का एडजस्टेड टोटल इनकम निकालो, उसका क्या कर लो, एवरेज निकालो, उसका 5% ले लो। मान लो 3 साल में क्या एडजस्टेड टोटल इनकम नहीं निकल के आ रही है तो 2 साल का कर लो, और 2 साल नहीं है तो किसका कर लो, 1 साल का कर लो। ठीक है, बात समझ में आ गई। इसी के साथ में हमारा सेक्शन कौन सा हो गया, 44 क्या हो गया, सी हो गया। अब करा देता हूं 115 बीबीए, आपको बहुत आसानी से क्या करता होगा, आता होगा ये तो, ठीक है ना, कुछ ही विशेष इसमें है नहीं।
रीड करके ही आपको बता देता हूं बातें भी आपको यहां पर, ठीक है ना। मून मजूमदार जी को गुड मॉर्निंग है, वेरी लेट है लेकिन गुड मॉर्निंग है। ये सेक्शन एप्लीकेबल होता है जब आप नॉन रेसिडेंट हो, प्लस आप फॉरेन सिटीजन भी होने चाहिए। सिर्फ नॉन रेसिडेंट होने से बात नहीं बनेगी, आप सिटीजन भी कौन से होने चाहिए, फॉरेन होने चाहिए। ऐसे तो वीरेंद्र सहवाग भी मान लीजिए इंडिया बाहर काउंटी क्रिकेट खेलता है, बाहर ही सेटल हो गया, रिटायर हो गए, ठीक है ना। इंडिया ने, बीसीसीआई ने अब उनको क्या कर दिया, ले नहीं रहे, तो अब वो बाहर खेलने लग गए। हरभजन सिंह बाहर खेलने लग गए, युवराज सिंह मान लीजिए बाहर खेलने लग गए, सचिन तेंदुलकर बाहर, सौरव गांगुली, वीवीएस लक्ष्मण, राहुल द्रविड़ बाहर खेल रहे हैं। तो ये सब खेलते खेलते रहने से नॉन रेसिडेंट तो हो जाएंगे, लेकिन फॉरेन सिटीजन थोड़ी ना होंगे। हमको दोनों की जरूरत है। तो माइंड में आप पिक्चर लेके आ जाओ क्रिस गेल की, वो नॉन रेसिडेंट भी है और कौन है, फॉरेन सिटीजन भी है, ठीक है। प्लस क्या है, स्पोर्ट्समैन चलेगा, वो स्पोर्ट्समैन भी है, और कौन है, एथलीट। तो यू-, कौन है, यूसेन बोल्ट, उसेन बोल्ट, ऐसा क्या नाम है, एथलीट। अब माइंड में से आप ना पिक्चर हटा दो, किसकी, आप पिक्चर हटा दीजिए, नाम किसका बोला था, क्रिस गेल की पिक्चर हटा दो, ठीक है ना। आप ना पिक्चर लेकर आ जाओ किसकी, शाहीन अफरीदी, पाकिस्तान क्या है बॉलर है ना, शाहीन अफरीदी, शाहीन शाह अफरीदी जो भी है, शाहीन शाह अफरीदी, वो पिक्चर लेकर आओ। क्रिस गेल हटाओ। अब क्रिस गेल क्यों हटाया सुनिएगा, ठीक है। शाहीन शाह अफरीदी नॉन रेसिडेंट है, बिल्कुल है। फॉरेन सिटीजन है, यस बिल्कुल है। स्पोर्ट्समैन है, यस है। एथलीट है, यस है। अब उसको इनकम भी कौन सी हो रही हो, participation in any game sports India. Chris Gayle तो रिटायर हो गया ना, अब इंडिया में उसको इनकम तो हो रही होगी, इनकम तो इंडिया में हो रही होगी, लेकिन 115 बीबीए तभी कवर होगा, तभी कवर होगा जब उसको वो इनकम इंडिया में स्पोर्ट्स खेलने से हो, गेम खेलने से हो। अब गेम का मतलब कार्ड गेम खेलने से, ताश पत्ती खेलने से नहीं हो, जिसका taxation 115 डबल बी में होता है 30%, वो वाला नहीं, ठीक है ना। क्या हो, स्पोर्ट्स खेलने से हो, गेम खेलने से हो, कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं ना, तो वो गेम खेलने से हो। तो वो नॉन, वो क्या बनकर आए, स्पोर्ट्समैन बनकर आए, ठीक है ना, स्पोर्ट्समैन एथलीट बनकर आए। अब क्रिस गेल है, रहा है, अब वो रिटायर हो गया, अब वो क्या हो गया, रिटायर हो गया, तो उसकी बात नहीं। इसलिए दिमाग में शाहीन शाह अफरीदी। अब शाहीन शाह अफरीदी इंडिया में मान लो आईपीएल खेलने आ रहा है, मान लो खेलने आ रहा है, खेल रहा है, स्पोर्ट्स से इनकम कमा रहा है, फिर बीच में एडवर्टीजमेंट भी कर देता है, ठीक है ना। मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिक टू व्हीलर है, उसका क्या कर रहा है, एडवर्टीजमेंट कर रहा है, और जब जिस दिन मैच नहीं होता तो फालतू टाइम में क्या करता है, आर्टिकल भी क्या कर देता है, लिख देता है मैगजीन्स के अंदर। तो उससे जो उसकी इनकम हो रही है उसकी टैक्सेबिलिटी स्पेसिफिक 20% है बिना किसी खर्चों की डिडक्शन के। समझ में आ गई बात? तो यहां पर ना तो अपने वीरेंद्र सहवाग चलेगा, ना सचिन तेंदुलकर चलेंगे, ना ही अपने क्या चलेंगे, क्रिस गेल चलेंगे।
और इस सेक्शन में कवर हो जाएगा नॉन रेसिडेंट हो, फॉरेन सिटीजन, एंटरटेनर, लाइक क्या है, शकीरा है, पिटबुल है, ओके, अब तो रहे नहीं, लेकिन क्या है माइकल जैक्सन है, जो नॉन रेसिडेंट भी थे, फॉरेन सिटीजन भी थे, एंटरटेनर थे, आईपीएल के ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी में अपनी क्या देते थे, परफॉर्मेंस देते थे, और इनकम भी किससे कमाई उन्होंने, अपनी परफॉर्मेंस से ही कमाई हो, तो उसकी टैक्सेबिलिटी कितने से होगी, ट्वेंटी परसेंट से होगी। और अगर मान लीजिए ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट एसोसिएशन है, मतलब नॉन रेसिडेंट स्पोर्ट्स एसोसिएशन है, उनको इंडिया में इनकम हो रही है, वो किसी स्पोर्ट्स और गेम से, उनको गारंटीड अमाउंट मिलता नहीं, तो उनको पैसा कैसे आएगा क्रिकेट एसोसिएशन को, तो जो गारंटीड अमाउंट उनको मिलता है, तो उनकी टैक्सेबिलिटी कितने से होगी, ट्वेंटी परसेंट से होगी। जब रेट स्पेसिफिक है, कोई खर्चों की डिडक्शन नहीं मिलेगी, कोई अलाउंस अलाउंस भी नहीं मिलेगा, कोई अलाउंस अलाउंस नहीं, कोई सेट ऑफ एट ऑफ का बेनिफिट नहीं, किसी तरह की बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट कुछ नहीं, सीधा taxation कितने से होगा, ट्वेंटी परसेंट से। ध्यान रखना, मैं ये सिर्फ मैं ये नहीं कह रहा हूं कि खर्चों की नहीं मिलेगी, कोई भी आपको क्या नहीं मिलेगा, अलाउंस नहीं मिलेगा। हाँ, रिटर्न फाइल करना, शाहीन शाह अफरीदी रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है, late Michael Jackson return file करने की जरूरत नहीं है, अगर आपका क्या कट गया है, टीडीएस कट गया है तो। टीडीएस ध्यान है ना, टीडीएस पढ़ा था 194 किसमें, ई में, रेट ही ट्वेंटी परसेंट ही थी क्योंकि टैक्सेबिलिटी ट्वेंटी थी, तो रिटर्न फाइल करना भी क्या नहीं होगा, जरूरी नहीं होगा। आई थिंक आपको बात क्या हो गई होगी, समझ में आ गई होगी ये वाली बात। हम्म <clears throat> चलिए फिर एक काम करें क्या, दस मिनट का मेरे ख्याल से ब्रेक ले लें क्या, दस मिनट का क्या ले लेते हैं, ब्रेक ले लेते हैं और उसके बाद में कर लेते हैं अपन। हाँ जी बोलिए बोलिए बोलिए, ब्रेक ले लें क्या? हाँ जी कमेंट करके मेंशन करो। अरे कमेंट कर दो यार। नहीं तो चलो ठीक है, कोई नहीं, नहीं करते हैं ब्रेक, बिना ब्रेक के कंप्लीट कर लेंगे।
हाँ जी, चलो अब मैं आपको करा रहा हूं क्या है, बिजनेस कनेक्शन। ठीक है, business connection, business connection, business connection. सुनिए, देखिए अगर डी टी डबल ए हो रखा है तो D T double A business connection की बात ही नहीं करता। वो बात करता है कि अगर इंडिया में पीई है तो इनकम टैक्सेबल है, और अगर इंडिया में पीई नहीं है तो इनकम टैक्सेबल नहीं है। अच्छा, अगर आपका बिजनेस कनेक्शन है लेकिन पीई नहीं है तो वो इनकम इंडिया में टैक्सेबल नहीं है, क्योंकि D T double A whichever is more beneficial, D T double A कहता है पीई नहीं है तो टैक्सेबल नहीं होगा, भले ही आपका क्या है बिजनेस कनेक्शन है। अच्छा, अगर कोई क्या नहीं है, डी टी डबल ए नहीं है, तो फिर उसकी टैक्सेबिलिटी कैसे देखेंगे? तो टैक्सेबिलिटी फिर देखते हैं, फिर परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं, अगर बिजनेस कनेक्शन है तो टैक्सेबिलिटी होगी, और अगर बिजनेस कनेक्शन नहीं है तो टैक्सेबिलिटी नहीं होगी। तो क्या नहीं होगी, टैक्सेबिलिटी नहीं होगी। ये बात मैं आपको लिखा हुआ लास्ट इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में बताऊंगा भी सही, लेकिन हाँ समझ में आ गई होगी क्यों बात हो रही है, क्योंकि डी टी डबल ए बोलता है विच एवर इज मोर क्या है बेनिफिशियल, तो वो बात करता है पीई की, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है टैक्सेबिलिटी होगी, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है टैक्सेबिलिटी नहीं होगी, भले बिजनेस कनेक्शन ही क्यों ना बन रहा हो। और अगर डी टी डबल नहीं है तब हम देखेंगे कि बिजनेस कनेक्शन है तो टैक्सेबिलिटी करो, बिजनेस कनेक्शन नहीं है तो टैक्सेबिलिटी मत करो। तो आइए देखते हैं इस बिजनेस कनेक्शन का मतलब क्या है। बड़ा आसान सा है, क्वेश्चन जो आए हैं वो भी बड़े आसान आए हैं, और ये जो अभी करा रहा हूं, जो मैंने लिखा है, इसको पढ़ने और मेरे से सुनने के बाद में पास्ट एग्जाम के सारे क्वेश्चन जो आए हैं बड़े ही आसानी से क्या हो जाएंगे, सॉल्व हो जाएंगे, बड़े ही आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। ध्यान रखना, इंडिया में कुछ ऑफिस लगाने से, कोई लाइजनिंग ऑफिस है, ठीक है ना, लाइजनिंग ऑफिस है, मैं और आप दोनों को क्या कर देता हूं, मिला देता हूं, ऐसे ऑफिस से खोलने से कभी भी बिजनेस कनेक्शन नहीं बन जाता है, ठीक है ना। बिजनेस कनेक्शन ये ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन आए, हमने सिर्फ लाइजनिंग ऑफिस लगा दिया, लाइजनिंग क्या लगा दिया, ऑफिस लगा दिया कि लाइजनिंग करवाओ, ठीक है ना, हमको मिलवाओ आप, तो लाइजनिंग ऑफिस से बिजनेस कनेक्शन नहीं बनता है। ओके, तो बिजनेस कनेक्शन के अंदर इंक्लूड है कौन सा, प्रोफेशनल कनेक्शन। जैसे कि मान लीजिए आप यहां पर एक फर्म हो एडवोकेट की, सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या है केस है, उसके अंदर रिप्रेजेंटेशन के लिए आपने, मैं बैरिस्टर हूं कहां का, यूएस का, ठीक है ना, यूएस का बैरिस्टर हूं, आपने मेरे को इंडिया में बुलाया और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो अपनी प्रोसीडिंग चल रही है, केस चल रहा है, उसके रिप्रेजेंटेशन के लिए, तो मेरा आपके साथ में क्या बन चुका है, बिजनेस कनेक्शन बन चुका है, प्रोफेशनल कनेक्शन बन गया। ये लीजिए क्वेश्चन आया, मैंने रेडीमेड लिख दिया, एनआर एडवोकेट, ठीक है ना, सर्विस इन इंडिया इन क्या है कोर्ट, ये प्रोफेशनल कनेक्शन हो गया।
बिजनेस कनेक्शन कैसे बनता है? अगर आपका इंडिया में कोई एजेंट है तो बस एजेंट है, बन गया आपका क्या है बिजनेस कनेक्शन। लेकिन एजेंट ऐसा होना चाहिए जो सिर्फ और सिर्फ आपका हो, जो आपका बन के रहे, जो सिर्फ और सिर्फ क्या रहे, आपका रहे, दूसरों का ना हो, दूसरों के साथ ना रहे। ऐसे को बोलेंगे कि वो आपका क्या है, बिजनेस कनेक्शन है। ठीक है, अब वो क्या करता है, सिर्फ ऑफिस खोलने से नहीं हो जाएगा। वो क्या करता है, वो हमारे हमारे नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे इंडिया में लोगों से कॉन्ट्रैक्ट क्या करता है, कॉन्क्लूड कर लेता हो। जैसे कि हम आपसे माल खरीदेंगे, ठीक है ना, हम इंडिया में बेचेंगे नहीं, माल खरीदेंगे मान लो, तो माल खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट क्या कर रहा है, कॉन्क्लूड कर रहा है। तो इंडिया में वो नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट क्या कर लेता है, कॉन्क्लूड कर लेता है। ठीक है, आप यहाँ पर वर्ड्स भी देखते जाइएगा क्योंकि देखा हुआ ही तो लिख पाओगे। Activity carried out through a person on behalf of non resident, जिसका मतलब एजेंट होता है। अब कौन से एजेंट को बिजनेस कनेक्शन मानेंगे, जो हैबिचुअली क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट क्या करता हो, कॉन्क्लूड करता हो, किसके बिहाफ पे, नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे। नॉन रेसिडेंट के बिहाफ पे क्या कर लेता हो, कॉन्क्लूड, कॉन्ट्रैक्ट क्या कर लेता हो, कॉन्क्लूड कर लेता हो। ये लीजिए, on behalf of non resident in India in the name of कौन सा, नॉन रेसिडेंट। आई थिंक बात समझ में आपको आ गई है, ठीक है ना। प्लस या फिर प्लस नहीं और कॉन्ट्रैक्ट कॉन्क्लूड नहीं करता, ये उसको पावर नहीं है, ठीक है ना। तू तो मेरा इंडिया में क्या कर, माल स्टॉक रख ले, ठीक है ना, कुछ ऑर्डर वॉर्डर भी तेरे को नहीं लेना है, हमारे पास में जब ऑर्डर आएगा हम तेरे को बोल देंगे, तू उसकी डिलीवरी कर देना, तू बस अपने पास में गोदाम में क्या रख, स्टॉक रख। तो अगर कोई ऐसा पर्सन है जो नॉन रेसिडेंट का इंडिया में स्टॉक क्या करता है, मेंटेन करता है, हैबिचुअली स्टॉक मेंटेन करता है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, कोई सेल्स ऑर्डर भी लेकर नहीं आता, कुछ नहीं करता, बस स्टॉक रखता है और जैसे ऑर्डर उसके पास में आ जाता है, उसके पास में मतलब नॉन रेसिडेंट बता देता है कि यही ऑर्डर है, तू तो डिलीवरी कर दे, वो उसकी क्या करता है, डिलीवरी कर देता है। तो regularly deliver goods on behalf of non resident, वो क्या बन गया, बिजनेस कनेक्शन बन गया, ठीक है ना। Even no authority to conclude क्या है, कॉन्ट्रैक्ट। आई थिंक ये भी बात क्या आ गई है, समझ में आ गई है। या फिर वो पर्सन भी कवर हो जाएगा जो इंडिया में, जो पर्सन इंडिया में क्या करता है, ऑर्डर लेकर आता है। पहले तो अपन ने कहा था कॉन्ट्रैक्ट कर ले या फिर स्टॉक रख ले या फिर नॉन रेसिडेंट के लिए क्या लेकर आए, ऑर्डर लेकर आए, ठीक है ना, ऑर्डर लेकर आए, लोगों से क्या लेकर आए, ऑर्डर लेकर आए। तो सिक्योर क्या करता है, ऑर्डर करता है इंडिया मेनली और होनली फॉर किसके लिए, नॉन रेसिडेंट के, उसके लिए। इसका मतलब वो हंड्रेड परसेंट उसी पे क्या है, डिपेंडेंट है, सिर्फ उसी के लिए काम करता है, जनरल काम नहीं करता, जनरल नहीं करता, वो उसी के लिए काम करता है। इसका मतलब अगर कोई जनरल एजेंट है, इंडिपेंडेंट एजेंट है जो सभी के लिए क्या करता है, काम करता है, ठीक है, तो ऐसा एजेंट से अगर आप क्या कर रहे हो, ऑर्डर सिक्योर करवा रहे हो, तो आपका बिजनेस कनेक्शन नहीं माना जाएगा। बिजनेस कनेक्शन तभी माना जाएगा जो सिर्फ होनली मेनली सिर्फ आपके लिए करता हो, आप पे डिपेंडेंट हो, मेनली और होनली हो।
ये लीजिए, इंडिपेंडेंट स्टेटस है उसका, तो नॉट इंक्लूडेड इन क्या है, बिजनेस कनेक्शन, मतलब जनरल कमीशन एजेंट है जो नहीं करता है मेनली होनली किसके लिए, नॉन रेसिडेंट के लिए, सभी के लिए कर रहा है। तो ऐसे, तो ऐसे आ, ब्रेक नहीं होगा क्या कि सर, ठीक है ना। शेरन भैया मैंने तो पूछा था ब्रेक चाहिए क्या, मेंशन ही नहीं करा, तो मेरे को लगा नहीं मेंशन कर रहे हो, मतलब ब्रेक नहीं चाहिए इसलिए नहीं दिया, नहीं तो मैंने पूछा था दस मिनट का ब्रेक दे देता हूँ। एनीवेज, एनीवेज, और मतलब भी नहीं है, दस मिनट में वैसे ही कंप्लीट कर दूंगा इसको। तो ये बात समझ में आ गई ना। एक बात समझ लेना, क्वेश्चन आ गया इंडिपेंडेंट, कौन सा लिखा हुआ आ गया, ऐसा लिखा हुआ आएगा जनरल एजेंट। अभी बिजनेस कनेक्शन वाला भी अपलोड करवा दूंगा आज प्रैक्टिकल। एक क्वेश्चन में तकलीफ नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि वो जो क्वेश्चन पूछे गए ना ICAI ने, ठीक है, मैं वो उन्हीं चीजों पे फोकस कर रहा हूं। जनरल वर्ड मिल जाए बोल देना नहीं है बीसी बिजनेस कनेक्शन, ठीक है ना। लिखा हुआ आ जाए कि उसका स्टेटस कौन सा है, इंडिपेंडेंट क्या है, स्टेटस है, इंडिपेंडेंट स्टेटस है, मतलब सबके लिए काम कर रहा है, बोल देना नहीं है बिजनेस कनेक्शन, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ आ जाए, लाइजनिंग क्या है, ऑफिस है। इंडिया में आपने पुणे के अंदर क्या खोल लिया, ऑफिस खोल लिया, खोलने से क्या नहीं बन जाओगे, बिजनेस कनेक्शन नहीं बन जाएगा। बिजनेस कनेक्शन करने के लिए क्या करो, उनसे कॉन्ट्रैक्ट क्या करो, ये काम करे, कॉन्ट्रैक्ट क्या करे, कॉन्क्लूड करे, या फिर क्या करे, मेंटेन करे। ऐसा कुछ लिखा हुआ आए, मेंटेन क्या करे, स्टॉक करे, तो बिजनेस कनेक्शन मानना। या फिर वो एजेंट कौन सा हो, ठीक है ना, हम पे डिपेंडेंट हो और हमारे लिए क्या करता हो, ऑर्डर लेकर आता हो, सिक्योर क्या करता हो, ऑर्डर करता हो, बस ये रहा, बस यही होगा। अब देख लेना, एक क्वेश्चन भी, एक में दिक्कत नहीं आएगी। अब इसको लेके एक और बात है, ठीक है, जिसको आप डायग्राम से समझिएगा। मिस्टर ए है acting on behalf of mister X, ठीक है ना, इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट है। कौन? मिस्टर ए सिर्फ और सिर्फ किसके लिए काम करता है, मिस्टर एक्स के लिए काम करता है। मिस्टर एक्स जो नॉन रेसिडेंट है उसके लिए इंडिया में क्या कर रहा है, लोगों लोगों के घर घर जा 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 जाके ऑर्डर मांग रहा है, ठीक है। तो मिस्टर एक्स जो क्या है, नॉन रेसिडेंट है, उसका मिस्टर ए क्या हो गया, डिपेंडेंट एजेंट है जो सिक्योर कर रहा है ऑर्डर, उसका इंडिया में क्या बन गया, बिजनेस कनेक्शन बन गया, डायरेक्टली हो गया। अब ध्यान से सुनना बात, ये जो मिस्टर ए है ना, ये ऑर्डर किसके लिए भी ला रहा है, मिस्टर वाई के लिए भी ला रहा है। जबकि अपन ने बात करी थी अगर जनरल हो, इंडिपेंडेंट हो, उसको अपन बिजनेस कनेक्शन नहीं मानेंगे एनआर का, ठीक है। कब मानेंगे, जो सिर्फ और सिर्फ मिस्टर एक्स के लिए लाए, लेकिन ये तो मिस्टर वाई के लिए भी ला रहा है। लेकिन क्यों ला रहा है, अब जरा इस बात पे हम गौर करते हैं, ये ला क्यों रहा है। ये मिस्टर वाई के लिए इसलिए लेकर आ रहा है क्योंकि mister X is controlled by क्या है, मिस्टर वाई।
या mister Y is controlled by क्या मिस्टर एक्स। अब समझ में आया, वाई या फिर एक्स को कंट्रोल कर रहा है इसलिए वो वाई के लिए लेकर आ रहा है, ये एक्स वाई को क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, तो फिर एक्स कह रहा है उसके लिए भी क्या लेकर आ, ऑर्डर लेकर आ, क्योंकि उसको मैं क्या कर रहा हूं, कंट्रोल कर रहा हूं। समझ में आ गई? तो वाई एक्स को कर रहा है या एक्स किसको कर रहा है, वाई को कर रहा है, या फिर कोई तीसरा commonly controlled by mister Z, Z जो है ना दोनों को ही क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, being the person who control mister X और मिस्टर वाई। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में उसका मिस्टर वाई का भी क्या बन गया, इंडिया में बिजनेस कनेक्शन बन गया। आई थिंक बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, एल्स बिजनेस कनेक्शन तभी बनता है जब वो सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए काम करे, सिर्फ मेरे लिए ऑर्डर क्या करे, लेकर आए, सिक्योर करे ऑर्डर को, तब मानते हैं। लेकिन अगर एक्स वाई को कंट्रोल करे तो भी वाई का बिजनेस कनेक्शन बन गया, वाई एक्स को करे तो भी बन गया, ये जेड मिलके दोनों को करे तो भी क्या बन गया, वाई का बिजनेस कनेक्शन तो बन ही गया। <clears throat> आई थिंक बात समझ में आपको आ चुकी है। अगर नॉन रेसिडेंट का इंडिया में सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट मतलब महत्वपूर्ण, सब्सटेंशियल, कुछ ऐसा अच्छा खासा इकोनॉमिक प्रेजेंस है, इकोनॉमिक ऐसा इकोनॉमिक प्रेजेंस है उसकी इंडिया में, इकोनॉमिक जरूरी नहीं कुछ ऑफिस ऑफिस हो, फिजिकल प्रेजेंस की बात नहीं करे, इकोनॉमिक क्या हो प्रेजेंस हो, उसको भी अब क्या मान लिया है, बिजनेस कनेक्शन मान लिया है, उसको भी क्या मान लिया, बिजनेस कनेक्शन मान लिया। अब ये कैसे तय होगा कि अच्छा खासा और वो भी इकोनॉमिक प्रेजेंस है, ठीक है ना, इकोनॉमिक क्या प्रेजेंस है, तो इकोनॉमिक तो तय होगा किससे, ठीक है, पैसे से होगा, अच्छा खासा कुछ अमाउंट बड़ा होना चाहिए। तो अब जरा सुनिए, मान लीजिए कुछ आप ऐप वैप चला रहे हो, गाने की, ये डांस वांस की, टिकटॉक की, ये गेमिंग की, फलाना की, डिमाका की, पता ही नहीं कोई से भी ऐप चला रहे हो, और इंडिया में आपके जो एक्टिव यूजर्स हैं, आपके जो इंडिया में कौन है एक्टिव यूजर्स हैं, वो कम से कम अगर कितने हैं, 3 लाख हैं, ठीक है ना, कम से कम कितने हैं, 3 लाख हैं कम से कम आपकी इंडिया के एक्टिव यूजर जो हैं आपकी ऐप पे, मान लिया जाएगा कि आपका इंडिया में सिग्निफिकेंट क्या है, इकोनॉमिक क्या है, प्रेजेंस है। ठीक है। <clears throat> हाँ जी, बात समझ में आई ये वाली आपके। और कैसे मानेंगे वो भी क्या कर रहा हूं बता रहा हूं, हम्म, बस कुछ नहीं, 10 मिनट ही क्या करने लगने, मैक्सिमम नहीं तो 15 मिनट, 10 मिनट में हो जाएगा। या फिर इंडिया में आप जो भी क्या कर रहे हो, काम कर रहे हो, गुड्स में डील कर रहे हो, सर्विस में डील कर रहे हो, प्रॉपर्टी में क्या कर रहे हो, डील कर रहे हो, जिसका एग्रीगेट अमाउंट, एग्रीगेट अमाउंट 2 करोड़ रुपए से क्या है, ज्यादा का है। ठीक है, हो सकता है इंडिया में कुछ भी पीवी कुछ नहीं है आपका, ठीक है, हाँ बिजनेस कनेक्शन सेम है, DT IDT DT arm's length के लिए, ये क्या काम मैं नहीं समझ पाया भैया, आ, लेकिन बात को समझिएगा आप। तो सिग्निफिकेंट का मतलब आप समझ लो, ऐप समझ लो, कोई भी गेमिंग से ऐप समझ लो, यूट्यूब समझ लो आप, ठीक है, टिकटॉक समझ लो, जिसके आपके 3 लाख क्या हो, कम से कम 3 लाख तो यूजर्स होने चाहिए। और ये हो गया ना, इकोनॉमिक भी हो गया और सिग्निफिकेंट हो गया 3 लाख। या फिर आप जो भी गुड्स वुड्स में क्या कर रहे हो, डील कर रहे हो, जैसे डाउनलोड करना डेटा, इंडिया में लोग क्या कर रहे हैं, डाउनलोड कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हो, सॉफ्टवेयर क्या कर रहे हो, प्रोवाइड कर रहे हो किसी भी तरह का, ओके। और जिसका एग्रीगेट पेमेंट आपको दो करोड़ रुपए से क्या है, ज्यादा का है, दो करोड़ रुपए से ज्यादा का है, तो हो गया ना दो करोड़ रुपए, मतलब दो करोड़ को इन्होंने सिग्निफिकेंट मान लिया, दो रुपए का मतलब इकोनॉमिक क्या हो गई, प्रेजेंस हो गई। और आपका अगर इंडिया में सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस है तो इसका मतलब आपका क्या मान लिया जाएगा, बिजनेस कनेक्शन। जबकि कोई एजेंट नहीं है आपका, कोई एजेंट नहीं है जो ऑर्डर लेकर आता हो, कोई एजेंट नहीं है जो स्टॉक क्या करता हो रखता हो, कोई एजेंट नहीं है जो ऑर्डर कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड करता हो, क्योंकि ऐप के केस में तो कोई एजेंट की जरूरत ही नहीं है, कोई ऑर्डर भी सिक्योर नहीं करना, कोई स्टॉक भी मेंटेन नहीं करना है, कोई कॉन्ट्रैक्ट भी कंक्लूड नहीं करना है। तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में जब कुछ नहीं है तो भी आपका बिजनेस कनेक्शन मान लिया जाएगा। ध्यान रखना दो करोड़ से तो ज्यादा अमाउंट है, और एक्टिव यूजर्स के केस में कितना है आपके, क्या है, तीन लाख है। ठीक है, बन गया आपका क्या है, बिजनेस कनेक्शन। हम्म, बिजनेस कनेक्शन। अब सुनिएगा बात को, वन मोर। मान लीजिए इंडिया में कुछ 40% प्रोसेसिंग होती है किसी भी गुड्स की, और प्रोसेसिंग करके एनआर के पास भेजते हैं, एनआर उस पर 60% रिमेनिंग प्रोसेसिंग करके भेजता है, तो इंडिया में इनकम कितनी मानी जाएगी आपकी? इंडिया में आपकी इनकम कितनी मानी जाएगी? इंडिया में इनकम उतनी मानी जाएगी जितना ऑपरेशन इंडिया में एट्रीब्यूटेबल है। तो only reasonably attributable operation carried out in India, उतना deem to accrue rise in India माना जाएगा। तो 40% ऑपरेशन इंडिया में हो रहे हैं, तो माल बेचने से जितनी भी इनकम हुई उसकी 40% income, income deem to accrue rise India मानी जाएगी। और कौन सा आपको मालूम है, इक्वलाइजेशन लेवी में हमने पढ़ा था, आप इंडिया में क्या दे रहे हो, गुड्स दे रहे हो, सर्विस दे रहे हो इंडिया के रेसिडेंट को या इंडिया के आईपी एड्रेस वालों को, या फिर क्या कर रहे हो, लोगों को एडवर्टीजमेंट की आप सर्विस दे रहे हो, एडवर्टीजमेंट की दे किसको रहे हो, भले ही बाहर वालों को दे रहे हो, लेकिन वो एडवर्टीजमेंट किनको टारगेट कर रहा है, इंडिया के रेसिडेंट को, इंडिया के आईपी एड्रेस वालों को। आप किसी को डेटा वेटा सेल कर रहे हो, आप खुद ही बाहर के हो, बाहर वालों को कर रहे हो, डेटा सेल कर रहे हो, लेकिन वो डेटा है किसका, इंडिया के रेसिडेंट का या इंडिया के आईपी एड्रेस वालों का। तो इसको भी क्या माना जाएगा, इसको भी मान लिया जाएगा कि ये ऑपरेशन एट्रीब्यूटेबल टू क्या है, इन इंडिया है। तो क्या हुआ, सेल ऑफ डेटा हुआ, ठीक है, कोई गुड्स और सर्विस दी है, एडवर्टीजमेंट कर रहे हो जो किसको टारगेट कर रहे हैं, इंडिया के रेसिडेंट को या फिर जिनका आईपी एड्रेस है, तो उसको भी मान लिया जाएगा कि ये operation attributable operation carried out in क्या है, इंडिया है। नहीं माना जाएगा, नहीं माना जाएगा कि कोई ऑपरेशन इंडिया में कैरीड आउट हुआ है तो income deem to accrue rise India नहीं होगी। अगर आपका काम इंडिया में सिर्फ माल खरीद के और क्या कर देना है, एक्सपोर्ट कर देना है, इंडिया से माल खरीदते हो और उसको क्या कर देते हो, एक्सपोर्ट कर देते हो, तो एनआर का नहीं माना जाएगा कि इंडिया में कोई ऑपरेशन एट्रीब्यूटेबल है, तो इंडिया में डीम टू एक्रूराइज इंडिया नहीं होगा। अगर कोई भी प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग नहीं कर रहे हो, जस्ट खरीद के उसको एक्सपोर्ट कर देते हो, तो purchase of goods in India करते हो और फिर उसको क्या कर देते हो, एक्सपोर्ट कर देते हो, बस यही काम करते हो, कोई ऑपरेशन नहीं करते हो उस गुड्स पे। अगर उस गुड्स के ऊपर मान लो 40% ऑपरेशन कर दिया तो जो भी इनकम कमाई हो उसका 40% income deem to accrue in India हो जाएगी। सिर्फ खरीद के एक्सपोर्ट करोगे तो उसको इंडिया में ऑपरेशन कोई भी एट्रीब्यूटेबल इंडिया नहीं माना जाएगा, ठीक है। इसके बाद में मान लीजिए आप बाहर के कोई नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी, बाहर के आपके और टीवी चैनल हो, न्यूज़पेपर हो, इंडिया इंटरनेशनल न्यूज दिखाने के लिए आपको इंडिया में भी न्यूज कलेक्ट करनी पड़ती है, व्यूज क्या करने पड़ते हैं, कलेक्ट करने पड़ते हैं, और कलेक्ट करके उसको कलेक्ट करके आपका इंडिया में कोई चैनल वैनल नहीं चल रहा है, बस इंडिया की न्यूज बाहर तो दिखानी पड़ेगी ना, जैसे हम भी इंटरनेशनल न्यूज दिखाते हैं, तो आपके इंडिया में कोई न्यूज चैनल नहीं चल रहा है, इंडिया में वो न्यूज़पेपर नहीं आ रहा, आप इंडिया में न्यूज कलेक्ट करते हो, वो व्यूज कलेक्ट करते हो और उसका ट्रांसमिशन आउटसाइड इंडिया करते हो, सिर्फ इतना ही, इतना ही कन्फाइंड काम है आपका। तो कलेक्शन ऑफ क्या करते हो, न्यूज करते हो, एंड क्या करते हो, व्यूज करते हो, collection of news and collection of views करते हो in India for transmission outside India, बस इतना ही क्या करते हो, काम करते हो। मतलब न्यूज एजेंसी, मैगजीन्स और जर्नल्स वाले आ गए, ठीक है, तो उनकी भी कोई इनकम एक्रूराइज इन इंडिया नहीं मानी जाएगी। इसके बाद में मान लीजिए कोई हॉलीवुड मूवी की इंडिया में शूटिंग हो रही है, इंडिया में एग्जीबिशन नहीं हो रहा है मूवी का थिएटर के अंदर, उसकी शूटिंग हो रही है, ठीक है ना, क्या हो रही है, शूटिंग हो रही है, तो शूटिंग ऑफ सिनेमेटोग्राफी क्या है, फिल्म इन इंडिया, बस इतना ही काम हो रहा है, ठीक है ना। तो इंडिविजुअल तो कौन मूवी बनाएगा, लेकिन अपन पढ़ लेते हैं, इंडिविजुअल बना रहा है तो वो सिटीजन यहाँ का नहीं होना चाहिए। अगर कोई फर्म बना रही है जो मूवी की क्या कर रही है, शूटिंग कर रही है, तो उसमें कोई भी पार्टनर ऐसा नहीं होना चाहिए जो इंडिया का सिटीजन हो और ना ही वो इंडिया का क्या होना चाहिए, रेसिडेंट होना चाहिए। अगर क्या है, कंपनी है, तो कोई भी ऐसा क्या नहीं होना चाहिए, आ, कोई भी ऐसा शेयर होल्डर नहीं होना चाहिए जो इंडिया का क्या हो, सिटीजन हो और इंडिया का क्या हो, रेसिडेंट हो। तो कुल मिला के समझ में आ गया, इंडिविजुअल है तो सिटीजन यहाँ का नहीं हो, फर्म है, कंपनी है तो ना तो सिटीजन हो ना इंडिया के रेसिडेंट हो, फिर आप इंडिया में मूवी की शूटिंग करिए, बस इतना काम करा और चले गए हो, तो आपने जो इंडिया में शूटिंग करी है हम नहीं मानेंगे कि कोई operation carried out in India हुआ है, तो कोई भी डीम टू एक्रूराइज इंडिया नहीं होगी। ऐसा नहीं होगा कि हॉलीवुड मूवी आपने बाहर दिखाई, 500 करोड़ का कलेक्शन हुआ, हम कहें कि इस मूवी की शूटिंग तो कहाँ हुई है, इंडिया में हुई है शूटिंग, तो, तो वो इनकम इंडिया में टैक्सेबल होगी, नो, उसका इंडिया में एग्जीबिशन होता तो वो एग्जीबिशन से जो इनकम होती वो टैक्सेबल होती। ये मूवी की शूटिंग करके आप चले गए हो बाहर, कोई भी सिटीजन इंडिया का नहीं है, रेसिडेंट नहीं है, तो हॉलीवुड मूवी वहां पर एग्जीबिट हुई, सौ, सौ करोड़ कमाए, 5000 करोड़ कमाए, तो वो इनकम इंडिया में attributable deem to accrue India नहीं होगी। इसके बाद में आप जो पॉइंट देख रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ फॉरेन कंपनियों पे एप्लीकेबल है, फॉरेन कंपनी और वो भी डायमंड्स पे। डायमंड्स भी कौन से वाले, अनकट वाले। बड़ी प्रैक्टिकल बात है, आपने देखा होगा सूरत में डायमंड सिटी जो है, यहाँ पर सारे विदेश से, साउथ अफ्रीका से अनकट अनपॉलिश्ड डायमंड्स आते हैं। इंडिया में सिर्फ पॉलिशिंग कटिंग होती है और सब पैसा जो डायमंड का जो होता है ना, वो उसकी पॉलिशिंग और कटिंग का ही होता है।
ठीक है ना, कटिंग का। और जो सर्टिफिकेट भी आप डायमंड खरीदते हो ना, तो उसका सर्टिफिकेट भी उसका किसका मिलता है, उसकी क्लैरिटी, क्लैरिटी मतलब कटिंग का मिलता है, पॉलिशिंग का मिलता है वो, कि उसमें कौन सी कैटेगरी की V S, V S plus, कौन सी कैटेगरी की क्या है उसमें कटिंग पॉलिशिंग है। तो क्या हो रहा है, फॉरेन कंपनी है, डिस्प्ले कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, फॉरेन कंपनी इंडिया में अनकट डायमंड लेकर आए, उसका क्या करा, डिस्प्ले करा, अनकट अनअसॉर्टेड डायमंड है, ठीक है, वो भी कहां पर करा, जो नोटिफाइड स्पेशल जोन है, बस इतना करा और चले गए। फिर बाद में जाके कोई डायमंड क्या हो गया, वो अनकट डायमंड बिक भी गया, तो नहीं माना जाएगा कि डिस्प्ले करा था इंडिया में तभी तो बिका है, ठीक है, वो एट्रीब्यूटेबल टू इंडिया नहीं माना जाएगा। ध्यान रखना ये बात सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, फॉरेन कंपनी के लिए है। डिस्प्ले हुआ है किसका, अनकट अनअसॉर्टेड डायमंड का, वो भी कहां पर, स्पेशल जोन में। ओके, इसके अलावा अगर आपकी इंडिया में कोई भी प्रॉपर्टी होती है, मकान मकान कोई असेट है, कोई भी source of income in India है, जैसे आपको कोई ब्याज मिल रहा है, किराया विराया क्या कर रहा है मिल रहा है, तो वो एक्रूराइज इन इंडिया ही क्या करा जाता है, माना जाता है। ओके, आ, ठीक है, लगभग लगभग आप समझ लीजिए। लास्ट बात बता रहा हूं, इंडिया में कोई कैपिटल असेट है, उसको ट्रांसफर करने से जो गेन होगा वो वो एक्रूराइज इन इंडिया ही होगा, ये तो आप मान रहे हो, कोई विशेष बात नहीं है। इंडिया में कोई मकान है उससे किराया आ रहा है तो वो भी एक्रूराइज इन इंडिया है। इंडियन कंपनी के शेयर्स हैं, ठीक है, डिविडेंड आ रहा है, वो भी एक्रूराइज इन क्या है, इंडिया है। ओके, इंटरेस्ट मिल रहा है, वो एक्रूराइज इन इंडिया, कोई विशेष क्या नहीं है, बात नहीं है इसके अंदर, कोई विशेष बात नहीं है। लेकिन अब जो विशेष बात है वो मैं बता रहा हूं, देखो कोई कंपनी है जो बाहर इनकॉर्पोरेटेड है, ठीक है ना, फॉरेन कंपनी, मैं इंडियन कंपनी के शेयर्स की बात नहीं कर रहा, मैं फॉरेन कंपनी के शेयर्स की बात कर रहा हूं। फॉरेन कंपनी के शेयर्स हैं और वो शेयर्स अपनी वैल्यू डिराइव कर रहे हैं सब्सटेंशियली, ठीक है ना, कहां से, इंडिया से। अब ये कैसे तय होगा कि बाहर की कंपनी के शेयर्स इंडिया के असेट से वैल्यू अपनी डिराइव कर रहे हैं, उसका एक तरीका है। अगर उस फॉरेन कंपनी ने इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर रखा हो दस करोड़ से ज्यादा, इंडिया में दस करोड़ से ज्यादा प्लस दस करोड़ से ज्यादा और प्लस उसकी जो टोटल वैल्यू ऑफ असेट है, टोटल वैल्यू ऑफ क्या है असेट है, उसका पचास परसेंट और पचास परसेंट से ज्यादा, दोनों बातें, मतलब अमाउंट भी दस करोड़ से ज्यादा होना चाहिए और प्लस उसकी जो टोटल क्या है वैल्यू ऑफ असेट है, उसकी जो टोटल वैल्यू ऑफ असेट है उसका कम से कम फिफ्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट से ज्यादा इंडिया में क्या होनी चाहिए, असेट में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। तो दोनों दोनों हैं, एक तो हमको रिलेटिव टर्म्स दिया, रिलेटिव का मतलब परसेंटेज वाइज फिफ्टी परसेंट और मोर, और एक एब्सोल्यूट टर्म दिया है दस करोड़ से क्या है ज्यादा। तो बाहर की कंपनी है, अगर उसने इंडिया में दस करोड़ से ज्यादा और प्लस दस करोड़ से भी नहीं होगा, प्लस उसकी जो टोटल वैल्यू ऑफ असेट है उसके पचास परसेंट या उससे ज्यादा का असेट तो उसने इंडिया में इन्वेस्ट कर रखा है, तो उस बाहर वाली कंपनी के शेयर्स को मानेंगे मानेंगे कि वो अपनी वैल्यू कहां से डिराइव करते हैं, इंडिया के असेट से क्या करते हैं, डिराइव करते हैं। फिर उन शेयर्स का जब भी क्या होगा, ट्रांसफर होगा, और जब उन पे ट्रांसफर पे गेन होगा तो वो गेन उस नॉन रेसिडेंट को इंडिया में क्या होगा, टैक्सेबल होगा। लेकिन बात ध्यान रखना, ये बात सिर्फ और सिर्फ कैपिटल गेन की बात हो रही है।
अगर उन शेयर्स पे, वो शेयर्स कौन से जो अपनी वैल्यू सब्सटेंशियली इंडिया के असेट से डिराइव कर रहे हैं, उन पे डिविडेंड मिल रहा है, तो वो डिविडेंड को एक्रूराइज इन इंडिया नहीं माना जाएगा। ये प्रोविजन सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है, कैपिटल गेन के लिए, ठीक है। खास बात अभी इसके अंदर और भी है, 10 करोड़ वाली से ज्यादा, 10 करोड़ से ज्यादा हो, 50% या क्या हो, मोर हो, ठीक है ना, वो हो। अब वो जो शेयर्स हैं किसके पास, जिसके पास शेयर्स है, जिसको ट्रांसफर करने से कैपिटल गेन हो रहा है, जो इंडिया में टैक्सेबल होगा, डिविडेंड नहीं होगा, सिर्फ कैपिटल गेन टैक्सेबल होगा, वो सिर्फ उसी शेयर होल्डर को होगा जिस शेयर होल्डर के पास में उस फॉरेन कंपनी में कंट्रोल और क्या हो, मैनेजमेंट हो, उसके पास में राइट ऑफ कंट्रोल और क्या हो, मैनेजमेंट हो। हालाँकि ये कैसे आता है, इन्होंने अभी तक ये तो डिफाइन नहीं करा, ठीक है। हाँ, इन्होंने कहा ऐसा शेयर होल्डर को ही इंडिया में टैक्स करेंगे, ऐसे छोटे मोटे शेयर होल्डर को नहीं कर देंगे, ऐसे शेयर होल्डर को करेंगे जिसके पास में 5% से ज्यादा के क्या हो, शेयर्स हो। तो हर शेयर होल्डर को इंडिया में टैक्स नहीं करेंगे, ठीक है ना। फॉरेन कंपनी है जो अपने शेयर्स की वैल्यू इंडिया के असेट से डिराइव करती है, इसका डिटर्मिनेशन इन दो पॉइंट से हो जाएगा। अब उस कंपनी के शेयर होल्डर जब शेयर्स बेचेंगे, ट्रांसफर करेंगे, कैपिटल गेन होगा, तो सब शेयर होल्डर को इंडिया में कैपिटल गेन टैक्स नहीं होगा, सिर्फ उन्हीं को होगा जिनके पास में अच्छे खासे, अच्छे खासे का मतलब 5% से ज्यादा के क्या हो, शेयर्स हो, ठीक है। या फिर तो राइट ऑफ क्या हो, कंट्रोल मैनेजमेंट हो, तो ये तो जनरल बात हो गई, बात हो गई 5% से ज्यादा के शेयर्स हो, ठीक है, तो ही उसका कैपिटल गेन इंडिया में टैक्सेबल होगा। जिसके पास में 1% शेयर है, 2% शेयर है, उनका टैक्सेबल नहीं होगा। जिसके पास में 5% से ज्यादा है उसका भी टैक्सेबल सिर्फ क्या होगा, कैपिटल गेन होगा, डिविडेंड क्या नहीं होगा, टैक्सेबल नहीं होगा। हाँ जी, बात समझ में आ गई है तो कमेंट करके आप यहाँ पर क्या कर सकेंगे, मेंशन कर सकेंगे, कमेंट करके आप यहाँ पर मेंशन कर सकेंगे। ये पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप जो अपना बना है आपको ध्यान ही होगा, ठीक है ना, कि व्हाट्सएप ग्रुप है, ओके, तो वहाँ पर भी प्रोवाइड कर दूँगा। टेलीग्राम पे भी क्या हो जाएगा, allen commerce डिस्कशन टेलीग्राम जो हमारा ग्रुप चैनल है वहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा। practicals I think upload हो चुका होगा, ठीक है, तो आज आप इसका प्रैक्टिकल कर लीजिए, एक ही घंटा आपके लगना है, एनआर का taxation है, सारे क्वेश्चन ही सॉल्व हो जाएँगे। मेरे ख्याल से तो एक भी क्वेश्चन में आपको तकलीफ आएगी नहीं। पर कोई ये सोच रहा है कि जब कह ही दिया है कि तकलीफ आएगी नहीं तो क्यों क्वेश्चन करना है, ठीक है ना, तो फिर उनके लिए कह दूँगा पैसेंजर अपने लगेज का स्वयं ध्यान रखे, तो फिर आप अपना ध्यान क्या रख रहे हो, खुद ही रख रहे हो। मेरे लिए मेरा कहना क्वेश्चन करना है तो मतलब तो करना ही करना है। अगर टारगेट आपका है कि 70 मार्क्स या उससे भी ज्यादा आए तो जो तरीका बता रहा हूं उस तरीके से कर लो, ओके। चलिए फिर नेक्स्ट Revision में मिलते हैं, जिसमें एनआरआई का भी taxation मैं आपको करा दूँगा, रेसिडेंशियल स्टेटस भी आपको करा दूँगा, एडवांस रूलिंग भी करा दूँगा। Okay friends, thank you friends, yes.